Yes, we are live. Hello everyone, क्या हाल चाल है, क्या हाल चाल है सभी के? Good afternoon, good afternoon, good afternoon. जल्दी से यार चैट सेक्शन में आ जाओ, जल्दी से बता दो क्या हम लाइव आ चुके हैं। Good afternoon everyone, good afternoon, क्या हाल है सभी के? जल्दी से चैट सेक्शन में बताइए क्या हाल चाल है सभी के। क्या आवाज सही आ रही है, क्या वीडियो क्लियर है, ऑडियो क्लियर है, क्या मैं दिखेबल हूं, क्या मैं सुनेबल हूं? जरा ऐसा जल्दी से फटाफट से बता दीजिए, बता दीजिए। हेलो हेलो, क्या हाल है यार, क्या हाल चाल, क्या हाल चाल, क्या हाल चाल है? आज हम उड़ाने वाले हैं, आज हम भैया खत्म कर देंगे Redox Reaction को हैं। आज ये चैप्टर भी, ये चैप्टर भी आज हलवा बनेगा, है ना, ये चैप्टर भी आज हलवा बनेगा। आप सभी का स्वागत है यार जेनेसिस बैच में। Redox Reaction का One Shot वीडियो देख रहे हैं, सबसे ज्यादा डिटेल्ड लेक्चर आपको मिलेगा, बहुत जबरदस्त तरीके से यार हम लोग उसे पढ़ेंगे, सारी चीजें क्लियर करेंगे और एंड में फिर मैं आपको PYQs भी पढ़ाऊंगा, है ना। PYQ इंपॉर्टेंट है यार, पहले हम लोग कॉन्सेप्ट समझेंगे और उसके ऊपर हमें कॉन्फिडेंस चाहिए, तो कॉन्फिडेंस कहां से आएगा? आराम से जब हम PYQs के करेंगे, आप लोगों से PYQ बनने लगेंगे तो आपको ऑटोमेटिकली कॉन्फिडेंस आएगा। ऑल राइट, चलिए स्टार्ट कर दें, स्टार्ट कर दें। बढ़िया लेक्चर रहने वाला है, जो एंड तक रहेगा मेरे साथ, जो एंड तक मेरे साथ बना रहेगा वो इस Redox Reaction का भी चैंपियन बन के जाएगा, है ना, वो इस Redox Reaction का भी चैंपियन बन के जाएगा। चलिए चलो स्टार्ट करते हैं जल्दी से यार, स्टार्ट करते हैं। सभी लोग आ जाओ यार। अगर आप लोग यार बहुत ज्यादा सीरियस एस्पिरेंट हो, आ, NEET के लिए तो आप लोग यार हमारा सिग्मा स्टार 2.2 परचेज कर सकते हैं, इसमें आपको कॉम्प्लीमेंट्री टेस्ट सीरीज भी मिल जाएगी। और अगर आप लोगों ने कोई और कोर्स ले रखा है या आपकी तैयारी हो रखी है तो आप चाहें तो सिंपली हमारी टेस्ट सीरीज भी ले सकते हैं ना, because जो टेस्ट है वो देना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहता है यार इस टाइम पे, तो आप चाहें तो टेस्ट सीरीज भी वो ले सकते हैं, ठीक है। चलो यहां पे आपको Notes कहां मिलेंगे? Notes आपको मिलेंगे हमारे मार्क्सअप के लर्निंग ऐप, मार्क्सअप लर्निंग ऐप का टेलीग्राम चैनल है, यहां पे आपको Notes मिलेंगे। इसको फॉलो कर लिया है आप तक तो कर लिया होगा यार, इतने सारे Notes, सारी की सारी क्लास अपडेट्स, सारी की सारी चीजें आपको कहां मिल रही हैं? मार्क्सअप लर्निंग ऐप के टेलीग्राम चैनल पे। इसे फॉलो कर लो यार, है ना, इसे फॉलो कर लो। यहां पे सारे आपको Notes पीडीएफ फॉर्मेट में दे दूंगा। देखो यार, आपको Notes बनाने की अब टेंशन नहीं करनी है, है ना, Notes बनाने की आपको टेंशन नहीं करनी है। Notes मत बनाओ यार, Notes मत बनाओ, स्लाइड्स जो मैं दे रहा हूं उससे पढ़िए। अगर आपको अभी आप पता है क्या बनाइए, अगर जैसे हम लोग फिजिकल केमिस्ट्री पढ़ रहे हैं ना, जो आपकी फिजिकल केमिस्ट्री आ रही है, इसका आप लोग, इसका आप लोग फॉर्मूला बुक बनाते हुए चलो। क्या बनाते हुए चलो? फॉर्मूला बुक बनाते हुए चलो। यार एक पेज में हमने एक पर्टिकुलर चैप्टर के सारे के सारे फॉर्मूले लिख लिए, सारे के सारे फॉर्मूले लिख लिए, ठीक है। तो फॉर्मूला बुक आप लोग बनाते हुए चलो। जो भी मैं आपको पीडीएफ तो प्रोवाइड कर ही रहा हूं, तो आपको सारी चीजें तो लिखनी नहीं है यार, आप बस क्या करो, फॉर्मूला बुक बना लो, फॉर्मूला बुक बना लो, है ना। बाकी जो मेरे Notes रहेंगे वो they are more than sufficient. और यार मैं थोड़ा सा ठीक ठाक लिख लेता हूं, है ना, आपको वो समझ में भी आ जाएंगे बाद में चीजें, है ना, आपको बड़ा बढ़िया तरीके से समझ में भी आ जाएंगी, ठीक है। बस आप लोग शॉर्ट Notes बनाते हुए चलो, फॉर्मूला बुक आप लोग अपने एंड से बनाते हुए चलिएगा। चलो स्टार्ट करते हैं। अच्छा यार इंस्टाग्राम पे हो, अगर हो तो यार अपने भैया को सर्च करना नितेश देवनानी को, और यहाँ पे भी यार मेरे को फॉलो कर लेना। स्टार्ट करते हैं Redox Reaction, इस चैप्टर को भी हलवा बनाते हैं। चलिए चलो स्टार्ट करते हैं, ठीक है। सबसे पहले तो यार ये देखो कि यार Redox Reaction होती क्या है, है ना। सबसे पहले तो यार Redox Reaction होती क्या है, रिएक्शन इन विच ऑक्सीडेशन और रिडक्शन अकर साइमल्टेनियसली। एक साथ आपका ऑक्सीडेशन भी हो रहा होता है, रिडक्शन भी हो रहा होता है, करेक्ट है। अब अब ये देख लो यार, what is oxidation, what is oxidation. वैसे यार आपको पता होगा, एक फटाफट से हम लोग यार ओवरव्यू देख लेते हैं। ऑक्सीडेशन की डेफिनेशन क्या होती है, एडिशन ऑफ ऑक्सीजन या फिर addition of any electronegative atom, या फिर रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन, या फिर removal of any electropositive element. ये जो पहले चार पॉइंट है ये भैया दसवीं कक्षा के लिए होता है। टेंथ स्टैंडर्ड में जब आप होते हो ना, तो ये चार पॉइंट आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। याद करो यार अपनी जरा दसवीं कक्षा, जरा दस, दसवीं कक्षा याद करो, है ये, ये चार पॉइंट ही होते थे वहां पे, है ना। तो ये चार पॉइंट तो टेंथ स्टैंडर्ड तक के लिए चल जाता है। हमको जो Redox Reaction पढ़नी होती है उसमें हम ऑक्सीडेशन को कैसे डिफाइन करते हैं, जब ऑक्सीडेशन नंबर इंक्रीज होता है तो वो प्रोसेस क्या है, ऑक्सीडेशन है। अभी ऑक्सीडेशन नंबर क्या होता है मैं अभी थोड़ी देर में ही आने वाला हूं उस पर, है ना। लेकिन हमारे लिए ये चीज सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि अगर ऑक्सीडेशन नंबर बढ़ा तो ऑक्सीडेशन होगा वो प्रोसेस। ऐसे ही रिडक्शन क्या होता है, रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन या फिर removal of any electronegative element, addition of hydrogen या any addition of electropositive element. ये कब के लिए है, दसवीं कक्षा के लिए, है ना। हम तो उससे बड़े हो गए हैं, हम तो उससे बड़े हो गए हैं। हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या है, ऑक्सीडेशन नंबर। ऑक्सीडेशन नंबर अगर कम हो रहा है तो उस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, उस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, रिडक्शन बोलते हैं, ठीक है। तो सिंपली आपको क्या पता चल गया है, अगर ऑक्सीडेशन नंबर इंक्रीज तो ऑक्सीडेशन, ऑक्सीडेशन नंबर डिक्रीज तो रिडक्शन, तो रिडक्शन। आइए बात समझ में, आइए बात समझ में। ऑक्सीडेशन नंबर बढ़ रहा है तो ऑक्सीडेशन है, और ऑक्सीडेशन नंबर घट रहा है तो रिडक्शन है, करेक्ट। अब ये चीज समझ लो यार, ऑक्सीडेशन नंबर क्या होता है, है ना। अब ये समझ लेते हैं ऑक्सीडेशन नंबर क्या होता है, है ना। व्हाट इज ऑक्सीडेशन नंबर, इस पे आ जाओ। देखो यार मेरी बात सुनो, है ना। ये जो ये, ये चीज लिखी हुई है ना, ऑक्सीडेशन नंबर, ऑक्सीडेशन नंबर, ये भैया इस चैप्टर का खिलाड़ी है। हर किसी चैप्टर का कोई ना कोई हीरो होता है, है ना, ये इस चैप्टर का हीरो है। अगर ये समझ में आ गया तो पूरा चैप्टर आपके हाथ में है, पूरा चैप्टर आपके हाथ में, बिलीव मी, पूरा चैप्टर आपके हाथ में। और अगर ये नहीं आया ना, ये नहीं आया ना, तो फिर भैया, फिर भैया, फिर नहीं, फिर कुछ नहीं होगा, है ना। तो हमको सबसे ज्यादा जो फोकस देना है वो किस पे देना है, ऑक्सीडेशन नंबर पे। ऑक्सीडेशन नंबर हीरो है इस चैप्टर का। होता क्या है ऑक्सीडेशन नंबर, होता क्या है? Oxidation number is charge which appears on an atom of element when all other atoms attached to it are removed. बहुत ध्यान से समझना है यार, पहले एक बार फील ले लो, उसके बाद हमको यही सारी चीजें ऑक्सीडेशन नंबर ही करना है। देखो क्या होता है, क्या होता है, जैसे सपोज करो आपका एच टू एस ओ फोर है, है ना। अभी मैं आपको पहले फील दिला रहा हूं आपको कि यार ऑक्सीडेशन नंबर होता क्या है। एच टू एस ओ फोर का अगर मैं स्ट्रक्चर देखूं, ऐसा कुछ स्ट्रक्चर होता है, ऐसा कुछ स्ट्रक्चर होता है, है ना, ऐसा कुछ स्ट्रक्चर होता है। अब सपोज करो मेरे को इस बेचारे बीच वाले सल्फर का ऑक्सीडेशन नंबर निकालना है, इसका मेरे को ऑक्सीडेशन नंबर निकालना है, तो मैं क्या करूंगा, इसके सारे बॉन्ड तोड़ूंगा। देखो ये सल्फर है, छह बॉन्ड बना रहा है, देखो ऊपर दो बॉन्ड ऑक्सीजन के साथ, ये बॉन्ड तोड़ो, ये वाला भी बॉन्ड तोड़ो, ये वाला भी बॉन्ड तोड़ो, ये वाला भी बॉन्ड तोड़ो, और इस सल्फर को यहां से बाहर निकालो, पकड़ो और बाहर निकाल दो। बाहर निकाल के मतलब सारे के सारे बॉन्ड्स तोड़ के बाहर निकाल दो। और जब आप उसे बाहर निकालोगे फिर उसे घूरो, है ना दया, फिर आप उसे घूरो, घूरो और उसे देखो कि यार वहां पे कितना चार्ज प्रेजेंट है। कब देखना है, सारे के सारे बॉन्ड्स तोड़ के, सारे के सारे बॉन्ड तोड़ के आपको उसे बाहर निकालना है और उसे घूरना है। फिर देखना है कि उस पे कितना चार्ज है। जितना चार्ज होगा वो क्या कहलाएगा, उसका ऑक्सीडेशन नंबर या फिर ऑक्सीडेशन स्टेट। एक ही बात है, अगर ऑक्सीडेशन नंबर लिखा हुआ है या फिर ऑक्सीडेशन स्टेट लिखा हुआ है, एक ही बात है। ये चीज क्लियर हुई है, ये चीज क्लियर हुई है। अब जो आपका ऑक्सीडेशन नंबर होता है, ऑक्सीडेशन नंबर मैं ओ एन से रिप्रेजेंट करूंगा, ऑक्सीडेशन नंबर को मैं ओ एन से रिप्रेजेंट करूंगा। O N is based on electronegativity. ये जो मैंने स्टेटमेंट लिखा है ना भैया, ये जो मैंने यहां पे स्टेटमेंट लिखा हुआ है कि oxidation number is based on electronegativity, ये क्या है, ये आपका जादू है, ये आपका बेस है ऑक्सीडेशन नंबर का। This is very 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 important. Electronegativity यार हमें पता है, है ना। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी हमें पता है, ठीक है। आपकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के ऊपर ही पूरा का पूरा ऑक्सीडेशन नंबर या फिर ऑक्सीडेशन स्टेट बेस होता है। एक ही बात है यार, कहीं पे ऑक्सीडेशन नंबर लिखा हुआ हो, कहीं पे ऑक्सीडेशन स्टेट लिखा हुआ हो, एक ही बात है। ये चीज सही है, ये चीज सही है। पूरा का पूरा बेसिस किसका है? इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का है। पूरा का पूरा बेसिस किसका है? इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का है, ठीक है। हाँ बिल्कुल, आइला जादू है ये, है, है ना, सब दिख रहा है आपको, ठीक है। अब देखो क्या होता है, अब मैं आपको बहुत सारे ऑक्सीडेशन नंबर निकालना सिखाऊँगा भी और आपको क्वेश्चन भी देने वाला हूँ। पहले ध्यान से समझो यार, पहले ध्यान से समझो। जैसे देखो ये है एच एफ है, एच एफ हाइड्रोजन और फ्लोरीन के बीच में बॉन्ड है। मेरे को क्या करना है, मेरे को आपको आप बॉन्ड तोड़ने हैं, ऑक्सीडेशन नंबर निकालना है तो सारे के सारे बॉन्ड मुझे तोड़ने हैं, बॉन्ड मुझे तोड़ने हैं। अब क्या करूँगा, ये एक बॉन्ड दिख रहा है, ये वाला बॉन्ड तोड़ूँगा। हाइड्रोजन और फ्लोरीन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी किसकी? ऑब्वियसली फ्लोरीन की ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। जिसकी ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होगी उस पर नेगेटिव चार्ज आएगा। ध्यान से सुनो, जिसकी ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होगी उस पर नेगेटिव चार्ज आएगा। और देखो कितने बॉन्ड टूट रहे हैं, एक बॉन्ड टूट रहा है तो एक चार्ज आएगा फ्लोरीन पे माइनस वन। माइनस क्यों आया? क्योंकि फ्लोरीन इज मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव। और वन क्यों आया? क्योंकि एक बॉन्ड तोड़ा है। और अगर इधर माइनस वन आएगा तो इधर कितना आएगा? प्लस वन आएगा, क्योंकि यार ओवरऑल तो चार्जेस बैलेंस होंगे। ओवरऑल तो एच एफ में कोई भी चार्ज नहीं है ना, तो एक के अगर ऊपर माइनस वन है तो दूसरे के ऊपर ऑटोमेटिकली प्लस वन आएगा, प्लस वन आएगा, करेक्ट। अब जैसे मैं बात करूँ एच टू ओ की, तो इधर है ऑक्सीजन, इधर है हाइड्रोजन, इधर है हाइड्रोजन। अगर मेरे से आप बोलो कि ऑक्सीजन का ऑक्सीडेशन नंबर बताइए, तो आपको ये दोनों बॉन्ड तोड़ने पड़ेंगे, क्योंकि हम सारे बॉन्ड तोड़ते हैं, हम लोग सारे बॉन्ड तोड़ते हैं। अब हाइड्रोजन है और ऑक्सीजन है, ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव कौन? ऑब्वियसली ऑक्सीजन। तो ये वाला जब मैं बॉन्ड तोड़ूँगा तो इस ऑक्सीजन पे चार्ज आएगा माइनस वन, क्योंकि एक बॉन्ड तोड़ रहा हूँ तो वन आया चार्ज, ऑक्सीजन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो माइनस वन आएगा, और इस पे क्या चार्ज आएगा? Plus one. अब ये वाला भी तो बॉन्ड तोड़ना है, सारे बॉन्ड तोड़ने हैं आपको, सारे बॉन्ड तोड़ने हैं, तो इधर भी माइनस वन, इधर प्लस वन, तो ऑक्सीजन पे टोटल चार्ज कितना आ गया? Minus one and minus one, it is minus two, it is minus two. आई है बात समझ में? आई है बात समझ में? ऐसे ही आपका होता है एन एच थ्री, तो नाइट्रोजन, हाइड्रोजन भैया, हाइड्रोजन भैया, हाइड्रोजन भैया, करेक्ट है। अब क्या करें, हमें ऑक्सीडेशन स्टेट निकालनी है नाइट्रोजन की, तो क्या करें, सारे बॉन्ड तोड़ो, सारे बॉन्ड तोड़ो, ये वाला बॉन्ड तोड़ो, nitrogen is obviously more electronegative than hydrogen, तो इधर आएगा माइनस वन, इधर आएगा प्लस वन, ये वाला बॉन्ड तोड़ो, माइनस वन प्लस वन, ये वाला बॉन्ड तोड़ो, माइनस वन प्लस वन, तो नाइट्रोजन पे कितना आ गया, minus one minus one minus one, बोले तो माइनस थ्री चार्ज आ चुका है। ऑक्सीडेशन नंबर क्या हो गया नाइट्रोजन का, माइनस थ्री हो गया। करेक्ट है, करेक्ट है। अच्छा और देखो यार, अभी देखते जाओ है ना, आराम से देखते जाओ, फिर आपको बहुत सारे क्वेश्चंस भी दूंगा मैं, फिर आप ही को करना है, है ना, फिर आप ही को करना है। अभी आप पहले थोड़ा सा फील में आ जाओ, थोड़ा सा आप उसके फील में आ जाओ। अब जैसे देखो एन ए एच है, एन ए एच है, अब इसमें मेरे को देखना है हाइड्रोजन का ऑक्सीडेशन नंबर। तो देखो जो सोडियम है, सोडियम अब एन ए प्लस में एग्जिस्ट करेगा। सोडियम की यार वैलेंसी कितनी होती है, एक वैलेंसी होती है, और वो अपने इलेक्ट्रॉन लूज करता है, तो सोडियम किसमें एग्जिस्ट करेगा, प्लस वन में एग्जिस्ट करेगा। तो ऑब्वियसली हाइड्रोजन के ऊपर क्या चार्ज रहेगा, माइनस वन रहेगा। ऑब्वियसली हाइड्रोजन के ऊपर चार्ज कितना रहेगा, माइनस वन रहेगा। क्लियर हुई है, आ रही है बात समझ में? क्योंकि ओवरऑल तो इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होना है उसे, ओवरऑल तो उसे इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होना है। आइए बात समझ में, क्लियर हुआ है? अब देखो, अब एक और जैसे क्या तरीका रहता है, जैसे आपका सपोज करो ये है ओ टू एफ टू है, है ना, ओ टू एफ टू है, या फिर चलो मैं ऐसे कर देता हूं, या ओ एफ टू है, ये है, ये है, ये है आपका, सपोज करो ये है, ठीक है, और आपका एच टू ओ टू है। अब आपको इसमें ऑक्सीडेशन स्टेट निकालनी है, किस किस की, यहां पे फ्लोरीन की, यहां सॉरी यहां पे ऑक्सीजन की, यहां पे भी ऑक्सीजन की, यहां पे भी ऑक्सीजन की, तीनों में आपको ऑक्सीजन की ऑक्सीडेशन स्टेट निकालनी है। जरा निकालना यार, फटाफट निकालना, फटाफट निकालना। <clears throat> इलेक्ट्रोनेगेटिविटी यार ये आपका आ, वैसे तो पीरियोडिक टेबल का होता है, है ना, पर आपको ये तो पता होना, जैसे नॉन मेटल्स होते हैं वो ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होते हैं, है ना, नॉन मेटल्स जो होते हैं ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होते हैं, ठीक है। अब देखो कैसे करोगे, कैसे करोगे, जैसे देखो आपको इसमें ऑक्सीजन की निकालनी थी ऑक्सीडेशन नंबर, तो कितने ऑक्सीजन है, दो हैं, तो इसको आप क्या करो टू एक्स कर लो। देखो ध्यान से, ऐसे एक, एक और तरीका बता रहा हूं, एक्स वाला मेथड भी बता रहा हूं। देखो वापस एक्स आ गया है, वापस एक्स आ गया, ये एक्स भैया पीछा नहीं छोड़ रहे हैं, है ना। ये वापस आपका है, मैंने टू एक्स लिखा, क्यों, क्योंकि आपके दो ऑक्सीजन है, plus fluorine, fluorine generally, fluorine generally आपका माइनस वन में होता है, तो two into minus one is what, zero. ये जीरो क्यों लिखा, क्योंकि आप यहां पे ओ टू एफ टू में ओवरऑल तो ये इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल है, ओवरऑल ये इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल है। तो देखो एक्स कितना आ रहा है, प्लस वन आ रहा है, तो ऑक्सीजन पे ऑक्सीजन का जो ऑक्सीडेशन नंबर था वो कितना आ गया, वो कितना आ गया, प्लस वन आ गया, वो कितना आ गया, प्लस वन आ गया। करेक्ट है, करेक्ट है। अच्छा ये देखो यहां पे ऑक्सीजन का बताना, सेकंड केस में, सेकंड केस में ऑक्सीजन का बताना नहीं पता ना आपको, तो जिसका भी नहीं पता उसका एक्स मान लो यार, उसका एक्स मान लो। फ्लोरीन जनरली किसमें होता है, माइनस वन में होता है, है ना, तो टू इंटू माइनस वन। अच्छा ओवरऑल, ओवरऑल चार्ज इस पे कितना दिख रहा है, इस मॉलिक्यूल पे ओवरऑल चार्ज कितना दिख रहा है, जीरो जीरो, तो एक्स पे क्या चार्ज आ गया, प्लस टू आ गया।
एक्स पे क्या चार्ज आ गया? प्लस टू चार्ज आ गया। अब जरा इस पे बताना, जैसे देखो दो ऑक्सीजन पे निकालना है, दो ऑक्सीजन है तो टू एक्स ले लो, प्लस हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन पे जनरली, जनरली हाइड्रोजन पे कितना चार्ज होता है, कितना चार्ज होता है? प्लस वन, तो two into plus one is what? Zero. तो एक्स पे क्या आ रहा है चार्ज? माइनस वन आ रहा है। एक्स पे क्या चार्ज आ रहा है? माइनस वन आ रहा है। देखो यार यहां पे सुनो, यहां पे सुनो, मैं अगर जनरली बात करूं ना, जनरली अगर मैं बात करूं तो फ्लोरीन पे आपका ऑक्सीडेशन, फ्लोरीन का ऑक्सीडेशन नंबर होता है माइनस वन, हाइड्रोजन का होता है प्लस वन, ऑक्सीजन का होता है माइनस टू। मैं ये क्या बात कर रहा हूं? जनरली, है ना, हमेशा नहीं बात कर रहा हूं, मेजॉरिटी केसेस में बात कर रहा हूं मैं, ये मेजॉरिटी केसेस में बात कर रहा हूं कि फ्लोरीन का माइनस वन रहेगा, हाइड्रोजन का प्लस वन, ऑक्सीजन का माइनस टू। लेकिन उसके अलावा भी चीजें हो सकती हैं। जैसे देखो ना यार, देखो ना, जैसे इसमें ऑक्सीजन का कितना आया? प्लस वन आया, इसमें कितना आया? प्लस टू आया, इसमें कितना आया? माइनस वन आया, है ना। लेकिन ये एक तरीके से अलग टाइप के कंपाउंड्स हैं, एक तरीके से अलग टाइप के कंपाउंड्स हैं। मेजॉरिटी केसेस में आपको ये ही मिलेगा, मेजॉरिटी केसेस में आपको ये ही मिलेगा, ठीक है। और क्वेश्चन करें, और क्वेश्चन करें। अब आप लोग मेरे को फटाफट निकाल के बताइएगा, है ना। एच टू एस ओ फोर, यहां पे सल्फर की, जिस भी एलिमेंट को मैं अंडरलाइन कर रहा हूं उसकी ऑक्सीडेशन नंबर आ, आप बताइएगा, है ना, उसकी ऑक्सीडेशन नंबर आप बताइएगा, ठीक है। चलो ये रहा एक पहला क्वेश्चन, जिस भी एलिमेंट को मैं अंडरलाइन कर रहा हूं आप उसकी ऑक्सीडेशन नंबर मुझे बताइएगा। चलो इन दोनों की बताओ, सल्फर और फॉस्फोरस की, सल्फर और फॉस्फोरस की बताइए, सल्फर और फॉस्फोरस की बताइए, <clears throat> सल्फर और फॉस्फोरस की बताओ। देखो ना यार, आपको दो हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन की जनरल ऑक्सीडेशन स्टेट क्या होती है? प्लस वन, देखो मैंने अभी भी लिखवा दी है, तो two into plus one plus sulphur की नहीं पता ना तो एक्स मान लो यार। अच्छा ऑक्सीजन की जनरल कौन सी होती है? माइनस टू, तो मेजोरिटी केसेस में आप माइनस टू ही लोगे। Is equal to H two S O four पे ओवरऑल चार्ज कितना दिख रहा है? जीरो ना, ओवरऑल चार्ज थोड़ी ना है कुछ, तो ये क्या कर दिया? जीरो कर दिया। यहां से एक्स क्या आ गया? प्लस सिक्स आ गया। एक्स कितना आ गया? प्लस सिक्स आ गया। ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी आ गई? प्लस सिक्स आ गई, करेक्ट है। अब देखो यहां पे पता करनी है, तीन हाइड्रोजन है तो three into plus one, phosphorus की नहीं पता तो एक्स मान लो, plus four into minus two, minus two किसकी? ऑक्सीजन के लिए, माइनस टू किसकी? ऑक्सीजन के लिए, इक्वल टू जीरो। क्यों? क्योंकि ओवरऑल चार्ज तो क्या है? जीरो है। तो एक्स कितना आ गया? प्लस फाइव आ गया। एक्स कितना आ गया? प्लस फाइव आ गया, ठीक है। और देखो यार, और देखो, और देखो, जैसे एन ओ थ्री माइनस, इसमें नाइट्रोजन की बताओ, ठीक है, एन ओ टू माइनस, इसमें भी नाइट्रोजन की बताओ, और C two O four two minus, इसमें कार्बन की बताइए। चलो भैया फटाफट बताओ, फटाफट बताइए, फटाफट बताइए, <clears throat> लाइक वाइक कर देना यार सेशन को। हाँ जी, कैसे करोगे? जैसे नाइट्रोजन है, पता नहीं ना यार, उसकी तो निकालनी है हमें, तो एक्स मान लो यार, बिल्कुल। ऑक्सीजन जनरल कितनी होती है? माइनस टू होती है, plus three into minus two is equal to कितना चार्ज है टोटल? तो देखो ना यार, यहाँ पे माइनस वन चार्ज है ना पूरे मॉलिक्यूल पे, तो यहाँ पे क्या आएगा? माइनस वन आएगा। प्रीवियस केसेस में कोई भी चार्ज नहीं था तो मैं जीरो लेता था, यहाँ पे चार्जेस आ रहे हैं, माइनस वन चार्ज है तो मैंने माइनस वन ले लिया, तो एक्स कितना आएगा? प्लस फाइव आएगा। एक्स कितना आएगा? प्लस फाइव आएगा, करेक्ट है। एक्स कितना आएगा? प्लस फाइव आएगा। नेक्स्ट केस देखो, नाइट्रोजन है ना, नहीं पता, एक्स मान लो, प्लस दो ऑक्सीजन है, टू इंटू माइनस टू ले लो, is equal to net charge, net charge कितना है? माइनस वन है, माइनस वन, तो एक्स कितना आ गया? प्लस थ्री आ गया। एक्स कितना आ गया? प्लस थ्री आ गया। अच्छा, यहाँ पे आप देखो दो कार्बन है, तो यहाँ पे आप क्या लोगे? टू एक्स लोगे, करेक्ट। चार ऑक्सीजन है तो four into minus two, oxygen तो जनरली माइनस टू में ही होता है, ठीक है, is equal to total charge, total charge कितना है? माइनस टू, टोटल चार्ज कितना है? माइनस टू, तो यहाँ से एक्स कितना आएगा? प्लस थ्री, एक्स कितना आएगा? प्लस थ्री आएगा, करेक्ट है। जल्दी से चैट सेक्शन में यार थम्स अप दे दो अगर चीजें क्लियर हो रही हैं तो, है ना, जल्दी से चैट सेक्शन में थम्स अप दे दो अगर चीजें क्लियर हो रही हैं तो। मैं आपके लिए और क्वेश्चन लिखता हूं, मैं आपके लिए और क्वेश्चन लिखता हूं। चलो मैं फटाफट से और क्वेश्चन लिख रहा हूं, आप लोग मुझे जल्दी से चैट सेक्शन में जरा थम्स अप दे दीजिए। यहाँ पे क्रोमियम का निकालना है, यहाँ पे आयरन का निकालना है, और लास्ट वाले केस में कॉपर, कॉपर का निकालना है, ठीक है। आपको ये रहा, ये कॉपर का निकालना है। चलो भैया करो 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 करो। हाँ जी, बहुत सही, बहुत सही, वेरी गुड वेरी गुड। चलिए बिल्कुल मेहरब, बिल्कुल great. Saket, Anshu, NEET aspirant, Jasmine, Vanshika, Priya, Anisha, Kunwar, Aafia, Nilesh, very good very good very good Abhijeet, very good Prithvi, Manjeet, शाबाश शाबाश बॉय, यशी, अक्षत, श्वेता, सही है सही है, सही जा रहे हो, सही जा रहे हो, बिल्कुल रोज, बिल्कुल गेमिंग, क्या बात है, गेमिंग वर्ल्ड भी आए हैं, अभिनव जी, आयुष। चलो हाँ, कैसे, जैसे देखो ना क्रोमियम की निकालनी है, क्रोमियम कितने हैं? दो हैं, तो टू एक्स कर लो, प्लस ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन तो माइनस टू में ही रहता है, seven into minus two equals to total charge, total charge कितना है? माइनस टू, तो एक्स कितना आ गया? प्लस सिक्स आ गया। बहुत सही बहुत सही बहुत सही, ठीक है। अब देखो इसमें, इसमें आप क्या करो, जैसे देखो चार आपके पोटेशियम है, पोटेशियम किसमें रहता है? के प्लस में रहता है यार, एक ही वैलेंसी होती है ना यार, पोटेशियम किसमें रहेगा, पोटेशियम किसमें रहेगा, प्लस वन में ही रहेगा। तो कैसे कितने हैं, चार, four into plus one plus iron की तो नहीं पता, एक्स मान लो, प्लस ये जो सी एन है ना यार, ये ऐसे एग्जिस्ट करता है, सी एन माइनस की तरह एग्जिस्ट करता है, साइनाइड आयन है ये, कौन सा आयन है, साइनाइड आयन है। तो ऐसे कितने हैं, छह, और हर किसी पे चार्ज कितना है, माइनस वन, तो six into minus one is equal to total charge. इस पूरे मॉलिक्यूल पे टोटल चार्ज कितना है, जीरो है ना, जीरो है पूरे मॉलिक्यूल पे, तो जीरो लिख दिया मैंने, ठीक है। तो एक्स कितना आ गया, प्लस टू आ गया, एक्स कितना आ गया, प्लस टू। ये चीज समझ गए हो ना, सी एन क्या है, साइनाइड है, सी एन माइनस है, तो तभी मैंने इसको सिक्स इंटू माइनस वन कर दिया। अब यहां पे जरा कॉपर का देखो, एक्स है, नहीं पता है ना, एक्स मान लिया। अब वाटर, वाटर ऐसे एग्जिस्ट करता है यार, water electrically, overall electrically neutral होता है, water is overall electrically neutral, तो four x plus four into zero, क्योंकि पानी पे कोई भी चार्ज नहीं होता है, is equal to total charge, total charge कितना है, प्लस टू प्लस टू, तो एक्स कितना आ रहा है, प्लस टू आ रहा है, एक्स कितना आ रहा है, प्लस टू आ रहा है, करेक्ट है। यहां तक चीजें क्लियर हैं, थम्स अप देते चलो भैया, है ना, थम्स अप देते चलो, यहां तक बिल्कुल सही है, आप सभी बच्चों का सही है, मैं देख रहा था चैट सेक्शन में, ग्रेट, वेरी गुड, वेरी गुड, ठीक है, चलो बहुत सही। अब यार हम जरा बात करते हैं, अब हम थोड़ा सा चीजें आगे की तरफ बढ़ाते हैं, minimum and maximum oxidation state, minimum and maximum oxidation state. Oxidation state लिखा हुआ हो, ऑक्सीडेशन नंबर लिखा हुआ हो, एक ही बात है। ऑक्सीडेशन नंबर लिखा हुआ हो, ऑक्सीडेशन स्टेट लिखा हुआ हो, एक ही बात है मेरे शेरों, ठीक है। अब देखो minimum and maximum oxidation state, ठीक है, हम बात करने वाले हैं, हम बात करने वाले हैं ग्रुप 14, देखिए ग्रुप 15, ग्रुप 16 एंड ग्रुप 17 एलिमेंट्स की, है ना, carbon family, nitrogen family, oxygen family और आपकी, आ, हैलोजन्स, और आपके हैलोजन्स। मिनिमम ऑक्सीडेशन स्टेट की बात कर रहे हैं एंड मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट की बात कर रहे हैं। तो मिनिमम ऑक्सीडेशन स्टेट अगर कोई ग्रुप 14 का होता है, 14 का होता है तो इट इज माइनस फोर और मैक्सिमम होता है प्लस फोर। ग्रुप 15 का होता है तो it is minus three, it is plus five. Group 16 का होता है तो it is minus two, it is plus six and it is minus one and it is plus seven and it is plus seven. जैसे देखो यार, देखो एक हल्का सा मैं आपको ब्रीफ ओवर आइडिया, ओवरव्यू देता हूं कि यार ये मैंने कैसे लिखा है। मैंने तो फटफट से लिख दिया है ना, मैंने तो फटफट से यार ऐसे लिख दिया, तो एक आपको एक ब्रीफ आइडिया देता हूं। Minimum oxidation state, minimum oxidation state आप कैसे निकाल सकते हो?
कैसे निकाल सकते हो? Valence electron minus minus eight. तो देखो यार ग्रुप 14 होता है जो कार्बन फैमिली, वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं? चार होते हैं, तो फोर माइनस एट करो तो माइनस फोर आ जाएगा, फोर माइनस एट करो तो माइनस फोर आ जाएगा, करेक्ट है। और अगर आपसे कोई बोल रहा है मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट कैसे निकालते हैं, ओवरव्यू दे रहा हूं, ओवरव्यू दे रहा हूं, है ना, ये निकालते हैं plus valence electron, plus valence electron. देखो यार आपका जो ग्रुप 14 होता है चार वैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो आपका मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी हो जाएगी? प्लस फोर हो जाएगी, प्लस फोर हो जाएगी, ठीक है। एक तरीके से ये एक ब्रीफ सा आइडिया है। अब जैसे देखो और जो आपके एलिमेंट होते हैं, जैसे आपका मैंगनीज होता है, मैंगनीज होता है तो ये आपका इसकी जो हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट होती है, जैसे देखो मैं कुछ बनाऊं यहां पे लिस्ट, हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट कौन सा? मैंगनीज। आपका जो पहला एलिमेंट है मैंगनीज की बात हो रही है, उसकी हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी होती है? प्लस सेवन होती है। आपका क्रोमियम है उसकी कितनी होती है? प्लस सिक्स होती है, उसकी कितनी होती है? प्लस सिक्स। ये आपको काम आएंगे अभी, ये आपको थोड़ी ही देर में काम आने वाले हैं। कैसे करें, क्वेश्चन करें, अभी देखना, अभी देखना जो मैंने ये चीज बताई है ना, अभी देखना जबरदस्त तरीके से आ, यूज आएगी ये, अभी देखना अभी ही यूज आने वाली है, अभी ही ये यूज आने वाली है। जैसे देखो, देखो आपसे बोल रहा है, जरा आप लोग निकालना है ना मेरे दया, आप लोग फटाफट इसका ऑक्सीडेशन नंबर निकालो। किसका? सल्फर का निकालो। किसका निकालो? सल्फर का निकालो। ऐसे ही सी आर ओ फाइव, इधर इधर क्रोमियम का निकालो, इधर क्रोमियम का निकालो, और H two S two O eight इधर सल्फर का निकालो। चलो बताना जरा यार ऑक्सीडेशन नंबर इनके फटाफट से चैट सेक्शन में बता दीजिए, चैट सेक्शन में बता दो या चलो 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 बताओ, सल्फर का, क्रोमियम का और अगेन सल्फर का, बताओ ऑक्सीडेशन नंबर बताइए, ऑक्सीडेशन नंबर बताइए। चलिए <clears throat> चलो बताओ कैसे, कैसे निकालोगे, है ना। हाँ बिल्कुल देखो, है ना, यही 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 देखिए क्या होने वाला है, आप लोग पहले एक्स वाला मेथड लगाओगे, आपको एक्स वाला मेथड सिखाया है ना, वही तो लगाओगे। पहले हमेशा your first approach should always be X वाला मेथड। मेरी बात सुनो यार, मेरी बात सुनो, है ना, छोड़ दो चैट सेक्शन, बहुत अच्छे आपने आंसर दे दिया, अब मेरी बात सुनो यार, बहुत मजा आने वाला है यहाँ पे, बहुत मजा आने वाला है। हमेशा आप लोग पहला मेथड कौन सा लगाओगे, एक्स वाला मेथड लगाओगे, है ना। तो एक्स वाला मेथड लगाओ, जैसे देखो दो हाइड्रोजन है तो two into plus one, प्लस सल्फर का नहीं पता तो एक्स मान लिया, plus five into minus two is what, zero, overall charge तो जीरो है। एक्स यहां से कितना आएगा, प्लस एट आएगा। एक्स कितना आएगा, प्लस एट आएगा, ठीक है। लेकिन अभी अभी हमने बात करी जो सल्फर है वो कौन से ग्रुप का होता है, ग्रुप सिक्सटीन का होता है। तो ग्रुप सिक्सटीन में लोएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट तो माइनस टू है यार, और हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस सिक्स है, लेकिन हमारे एक्स वाले मेथड से तो प्लस एट आ रहा है, प्लस एट आ रहा है, तो इसका मतलब क्या है, ये गलत है ना यार, क्योंकि मैक्सिमम सल्फर कहां तक जा सकता है, प्लस सिक्स तक जा सकता है, लेकिन इससे यार प्लस एट आ रहा है, मतलब गड़बड़ है। क्या है, गड़बड़, यहां पे लिख दो ये क्या है, गड़बड़। जब भी यार ये एक्स वाला मेथड फ्लॉप होगा, मेरी बात ध्यान से सुनना, जब भी ये एक्स वाला मेथड फ्लॉप होगा आपको स्ट्रक्चर लिखना पड़ेगा। आपको क्या लिखना पड़ेगा, स्ट्रक्चर लिखना पड़ेगा, तब जाके आपको आंसर मिलेगा, तब जाके आपको आंसर मिलेगा। कैसे, इसका स्ट्रक्चर अब आपको पता होना चाहिए। इसका स्ट्रक्चर होता है S double bond O double bond O, इधर ओ एच, इधर ओ, इधर ओ, इधर एच, ये, ये आपका स्ट्रक्चर होता है H two S O five, H two S O five, है ना। अब क्या करो, अब इस सल्फर की ऑक्सीडेशन स्टेट निकालनी है ना यार, किसकी ऑक्सीडेशन स्टेट निकालनी है, सल्फर की ऑक्सीडेशन स्टेट निकालनी है। अब क्या करो, इसके सारे बॉन्ड तोड़ो, इसके सारे बॉन्ड तोड़ो। वो बॉन्ड वाला मेथड तो कभी गलत नहीं हो सकता आपका, ये एक्स वाला मेथड फिर भी गलत हो सकता है क्योंकि ये हाईएस्ट और लोएस्ट को अकाउंट में नहीं लेता है, लेकिन बॉन्ड वाला मेथड कभी भी गलत नहीं हो सकता है, कभी भी गलत नहीं हो सकता। अब सारे बॉन्ड तोड़ दो यार। देखो यहां पे मैं जब ये वाले दो बॉन्ड तोड़ूंगा ऊपर वाले ऑक्सीजन के, ऑक्सीजन और सल्फर, ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव कौन, ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव कौन, ऑब्वियसली ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव ऑक्सीजन। तो ऑक्सीजन पे कितना चार्ज आएगा, माइनस टू, दो बॉन्ड तोड़े ना, और ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव कौन है, ऑक्सीजन, तो उस पर नेगेटिव चार्ज आएगा और दो आएगा। सल्फर पे कितना आएगा, प्लस टू, सल्फर पे कितना आएगा, प्लस टू आएगा, ठीक है। अब ये वाले बॉन्ड तोड़ो, इस पे ऑक्सीजन पे माइनस टू, तो इस पे प्लस टू। अब ये वाला बॉन्ड तोड़ो, सारे बॉन्ड तोड़ देना, देखो ये वाला भी बॉन्ड तोड़ो, ये वाला बॉन्ड तोड़ोगे तो यहां पे सल्फर पे आएगा प्लस वन, ऑक्सीजन पे आएगा माइनस वन। ये वाला भी बॉन्ड तोड़ो, यहां पे प्लस वन, यहां पे माइनस वन। तो ध्यान से देखो तो सल्फर पे कितना चार्ज आ रहा है, प्लस सिक्स आ रहा है। कितना आ रहा है, प्लस सिक्स आ रहा है, प्लस सिक्स आ रहा है। आइए बात समझ में, मतलब आपको जब भी ये एक्स वाला मेथड फ्लॉप होगा, एक्स वाला मेथड फ्लॉप होते से ही इसका मतलब गड़बड़ होएगी, गड़बड़ होएगी तो आपको कहां जाना है, स्ट्रक्चर पे जाना है। स्ट्रक्चर से तो यार आप लोग डेफिनेटली निकाल ही लोगे, डेफिनेटली निकाल ही लोगे।
अब जैसे देखो ये क्रोमियम वाले पे आ जाओ, देखो ध्यान से समझना, अभी चीजें और क्लियर होंगी आपको। नहीं पता ना, क्रोमियम का पहले हमेशा एक्स वाला मेथड लगाओ, एक्स मान लिया, plus five into minus two is equals to zero, तो एक्स कितना आ रहा है, प्लस टेन आ रहा है। अब मैं आपसे पूछ रहा हूं प्लस टेन हो सकता है क्या? क्रोमियम की मैंने हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट आपको क्या बताई है, प्लस सिक्स बताइए, है ना, प्लस सिक्स होनी चाहिए थी मैक्सिमम। यहां पे क्या आ रही है, प्लस टेन आ रही है, मतलब इसका मतलब ये क्या है, रॉन्ग है। रॉन्ग है मतलब क्या है, गड़बड़ है। एक्स वाला मेथड नहीं चलेगा, तो क्या चलेगा, स्ट्रक्चर चलेगा, बिल्कुल स्ट्रक्चर चलेगा। अब इसका स्ट्रक्चर क्या होता है, इसका स्ट्रक्चर होता है ये, इसका स्ट्रक्चर होता है ये, इसको हम लोग बिल्कुल सही बोल रहे हो आप लोग, बटरफ्लाई स्ट्रक्चर भी बोलते हैं, बटरफ्लाई स्ट्रक्चर भी बोलते हैं। अब क्या करो, अब तो बॉन्ड तोड़ो यार, एक बार स्ट्रक्चर आ गया ना तो, तो कुछ नहीं, बॉन्ड तोड़ो यार, मजे से बॉन्ड तोड़ो, कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, सारे बॉन्ड तोड़ो। देखो ये वाले दो बॉन्ड तोड़ोगे तो ऑक्सीजन पे माइनस टू, क्रोमियम पे प्लस टू, ऑब्वियसली यार ऑक्सीजन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है। अब ये वाला बॉन्ड तोड़ो, इधर से प्लस वन, ये वाला बॉन्ड तोड़ो प्लस वन, ये वाला बॉन्ड तोड़ो प्लस वन, ये वाला बॉन्ड तोड़ो प्लस वन। ध्यान से देखो तो कितना चार्ज आ रहा है, कितना चार्ज आ रहा है, प्लस सिक्स चार्ज आ रहा है। प्लस सिक्स तो वैलिड है ना यार, प्लस सिक्स तक तो मैक्सिमम जा सकता था, प्लस सिक्स बिल्कुल वैलिड है, बिल्कुल वैलिड है। आई है बात समझ में, आई है बात समझ में। अब जैसे देखो ये वाला है, पहले हमेशा एक्स वाला मेथड लगाओ, तो देखो two into plus one plus दो सल्फर हैं तो two into x plus eight into minus two is what zero, is what zero. तो एक्स यहां से कितना आ रहा है, प्लस सेवन आ रहा है। प्लस सेवन हो सकता है क्या सल्फर का? सल्फर कौन से ग्रुप का है, कौन से, कौन से ग्रुप का है सल्फर? ग्रुप सिक्सटीन का, उसमें मैक्सिमम जा सकता था प्लस सिक्स, गया कितना है हमारा, आया कितना है प्लस सेवन, मतलब it is again wrong. Wrong तो बोले तो अब क्या चाहिए होगा, स्ट्रक्चर चाहिए होगा। क्या चाहिए होगा, structure. S double bond O double bond O, इधर ओ एच, इधर ये ओ, इधर ये ओ, इधर एस डबल बॉन्ड ओ, इधर एस डबल बॉन्ड ओ, इधर ये ओ, इधर ये एच। अब क्या करो, सारे बॉन्ड तोड़ दो यार, सारे बॉन्ड तोड़ दो। अब तो यार दिख रहा होगा, अब तो आराम से दिख रहा होगा। कितनी हो गई ऑक्सीडेशन स्टेट, जरा बताना, बताइएगा। प्लस टेन नहीं हो सकता है क्रोमियम का अभिषेक, प्लस सिक्स तक ही जा सकता है। <clears throat> चलो है ना, हाँ बिल्कुल बिल्कुल। क्या होगा इसमें, जब सारे बॉन्ड तोड़ोगे, ये सारे बॉन्ड जब तोड़ दोगे तो इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी आएगी, प्लस सिक्स आएगी। कितनी आएगी, प्लस सिक्स आएगी। कोई बच्चा पूछ रहा था कि यार इस वाले लिंक, ये जो ऑक्सीजन और ऑक्सीजन के बीच में जो सिंगल बॉन्ड है, इस लिंकेज को क्या बोलते हैं? इसको हम लोग पर ऑक्साइड लिंकेज बोलते हैं। इसको हम लोग पर ऑक्साइड लिंकेज भी बोलते हैं। ऑक्सीजन ऑक्सीजन जो सिंगल बॉन्ड है ना, उसको हम लोग पर ऑक्साइड लिंकेज भी बोलते हैं।
करेक्ट हो गया है। तरीका क्या हुआ, है ना, सुनो सुनो सुनो, तरीका क्या हुआ, पहले हमेशा एक्स वाला मेथड लगाएंगे, फिर हम चेक करेंगे कि यार वो मिनिमम और मैक्सिमम के बीच में आ रहा है या नहीं। अगर नहीं आ रहा होगा, है ना, मतलब मैक्सिमम से भी एक्सीड कर गया, इसका मतलब गड़बड़ है। गड़बड़ बोले तो स्ट्रक्चर चाहिए, गड़बड़ बोले तो हमें स्ट्रक्चर चाहिए, स्ट्रक्चर चाहिए। करेक्ट है। अच्छा, स्ट्रक्चर कैसे पता चलेंगे? स्ट्रक्चर भैया समय के साथ पता चलेंगे, है ना, धीरे धीरे आपके और और स्ट्रक्चर्स आते जाएंगे, आपको चीजें क्लियर होती जाएंगी। कुछ स्ट्रक्चर यार हम लोग पी ब्लॉक में पढ़ते हैं, जो ऑक्सो एसिड्स होते हैं आपके सल्फर और आपके फॉस्फोरस के, है ना, वो सारी चीजें पढ़ते हैं। तो वो हम कब पढ़ेंगे? आपके धीरे धीरे जैसे जैसे केमिस्ट्री क्लियर होती जाएगी आपको स्ट्रक्चर आते जाएंगे। करेक्ट है, क्लियर है, क्लियर है, ऑल राइट। अच्छा, कोई बच्चे पूछ रहे हैं कि ये ऑक्सीजन का आ, कैसे निकालेंगे, तो यार सारे बॉन्ड तोड़ने ना आपको, सारे बॉन्ड तोड़ने। इधर देखो ये माइनस, जैसे देखो यार, देखो जैसे देखो ये है C R double bond O, ये बहुत आसान चीजें हैं, एक बार स्ट्रक्चर आ गया तो ये बहुत आसान है। जरा ऐसा करो, इस वाले ऑक्सीजन पे, इस वाले ऑक्सीजन पे मेरे को ऑक्सीडेशन स्टेट बताना, जो मैंने व्हाइट से मार्क किया है, इसकी बताना, है ना। स्ट्रक्चर धीरे धीरे आ जाएंगे, जैसे जैसे यार केमिस्ट्री आगे बढ़ती जाएगी स्ट्रक्चर धीरे धीरे आपको आते जाएंगे, ठीक है। जरा इस वाले जो व्हाइट वाला मैंने ऑक्सीजन मार्क किया है उसका जरा ऑक्सीडेशन नंबर बताना यार, बताइएगा। बहुत आसान है यार, इसमें क्या हो गया, देखो बॉन्ड तोड़ो, ये वाला बॉन्ड तोड़ो तो ऑक्सीजन इज ऑब्वियसली ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव देन क्रोमियम, तो इसमें माइनस वन आएगा। अच्छा ये वाला बॉन्ड तोड़ो तो दोनों तरफ ऑक्सीजन है, तो यहां पे तो अब कोई भी डिफरेंस ही नहीं है, कोई भी डिफरेंस ही नहीं है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का, दोनों की पावर क्या है सेम, तो इस वाले बॉन्ड की वजह से जीरो चार्ज डेवलप होगा। तो टोटल चार्ज कितना आया, माइनस वन आया। टोटल चार्ज कितना आया, माइनस वन आया। जब यार इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस ही नहीं है तो आपका चार्ज डेवलप नहीं होगा उस बॉन्ड के टूटने से, उस बॉन्ड के टूटने से आ, चार्ज डेवलप नहीं होगा। बिल्कुल ये वाला बॉन्ड कौन सा है, पर ऑक्साइड बॉन्ड है, जो ओ ओ के बीच में सिंगल बॉन्ड है। क्लियर है, क्लियर है, ठीक है, ठीक है। अब जैसे देखो, मैंने जैसे आपको स्टार्टिंग में बताया था, जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, सपोज करो ये है, कोई रिएक्शन दे रखी है, देखो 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 ये वाला आपका, आपका यहां पे जिंक पे ऑक्सीडेशन स्टेट कितना है, जीरो। देखो एलिमेंटल फॉर्म पे होता है ना कोई भी, जैसे अगर कोई भी एलिमेंटल फॉर्म में है, मेरी बात सुनो अब ध्यान से, कोई भी अगर एलिमेंटल फॉर्म में है आपका कोई सा भी मेटल या फिर कोई सा भी स्ट्रक्चर, तो वो आपका जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट में। यहाँ पे जिंक की ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी है? जीरो। यहाँ पे कितनी है? देखो कितना चार्ज है इस पे, प्लस टू है, चार्ज ही तो होता है ऑक्सीडेशन नंबर। यहाँ पे कितना है आपका? प्लस टू है। तो ये जीरो से प्लस टू जा रहा है, तो क्या यहाँ पे ऑक्सीडेशन नंबर इंक्रीज हो रही है? बताना जरा मेरे को। ऑक्सीडेशन नंबर इंक्रीज हो रही है, और अगर ऑक्सीडेशन नंबर इंक्रीज हो रही है तो इस प्रोसेस को हम क्या बोलेंगे? ऑक्सीडेशन बोलेंगे। करेक्ट है, करेक्ट है। यहां पे कॉपर प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में है और यहां पे कॉपर जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट में, कुछ भी चार्ज नहीं लिखा हुआ ना उस पे, जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट में है। यहां पे आपका इस प्रोसेस में आपका ऑक्सीडेशन नंबर कम हो रहा है, तो this process is what? Reduction. Clear है? ये चीज सही है, ये चीज बताई थी ना, ऑक्सीडेशन नंबर बढ़ा तो ऑक्सीडेशन, ऑक्सीडेशन नंबर कम हुआ तो रिडक्शन, तो रिडक्शन। ठीक है। अब आपका एक टर्म होता है ऑक्सीडाइजिंग एजेंट और एक टर्म होता है रिड्यूसिंग एजेंट। ठीक है, ये दो टर्मिनोलॉजी होती हैं, इनका आपको आइडिया होगा, फिर भी मैं आपको यार बता देता हूं, फिर भी मैं बता देता हूं आपको। आपका ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्या होता है? ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्या होता है? वन विच अंडरगोज रिडक्शन, जिसका खुद का रिडक्शन हो रहा होगा, है ना, वो क्या करेगा? सामने वाले को ऑक्सीडाइज करेगा और वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कहलाएगा। क्लियर? और रिड्यूसिंग एजेंट कौन होता है? वन विच अंडरगोज ऑक्सीडेशन। सही है, तो सामने वाले को क्या करेगा? रिड्यूस करेगा। यहां तक चीज क्लियर है या नहीं? अब जरा ये जो इक्वेशन थी, ये इक्वेशन थी जो मैंने अभी आपको जिंक और कॉपर वाली बताई है, इसमें मुझे बता दो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कौन है और रिड्यूसिंग एजेंट कौन है, जरा फटाफट से बता दो, चैट सेक्शन में बता दो, बता दो, बता दो, जल्दी से बता दो भैया, जल्दी से बता दो। हाँ जी, देखो, जिसका आपका रिडक्शन हो रहा है, जिसका रिडक्शन हो रहा है वो क्या होगा? ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कौन होगा? रिडक्शन किसका हो रहा है? देखो कॉपर प्लस टू का हो रहा है। रिडक्शन किसका हो रहा है? इसका हो रहा है ना यार, ये है रिडक्शन, इसका रिडक्शन हो रहा है कॉपर प्लस टू का। तो यहाँ पे कॉपर प्लस टू क्या हो जाएगा? ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। और ऑक्सीडेशन किसका हो रहा है? जिंक जीरो से जा रहा है प्लस टू, तो जो जिंक है उसका ऑक्सीडेशन हो रहा है, तो वो क्या कहलाएगा? रिड्यूसिंग एजेंट। वो क्या कहलाएगा? रिड्यूसिंग एजेंट। क्लियर है? बिल्कुल सही है, सभी बच्चों का करेक्ट है, सभी बच्चों का करेक्ट है। थम्स अप दे दो चैट सेक्शन में अगर इतना क्लियर है तो। फिर आपको जबरदस्त बात बताता हूं ऑक्सीडाइजिंग एजेंट और रिड्यूसिंग एजेंट के बारे में।
क्लियर है? आगे बढ़े, आगे बढ़ जावें, बता दो, आगे बढ़े, बिल्कुल आगे बढ़ते हैं ना, आगे बढ़ते हैं, आगे आगे बढ़ते हैं, है ना। अब नोट लिखते हैं, नोट लिखते हैं, ठीक है, नोट लिखते हैं, नोट लिखते हैं। ऑलराइट, पहला पॉइंट है उसमें एन एलिमेंट, ध्यान से देना यार, ये नोट बहुत इंपॉर्टेंट है, ये नोट बहुत इंपॉर्टेंट है। An element having highest oxidation state, अगर कोई एलिमेंट अपनी हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट में है तो it can act only as oxidising agent. क्या ये बात कितने बच्चों को समझ में आ रही है, पहले ये बताओ। कोई अगर एलिमेंट अपनी हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट में है, कोई अगर एलिमेंट अपनी हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट में है तो वो सिर्फ और सिर्फ ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह ही बिहेव कर सकता है। कैसे कैसे कैसे? जैसे आपका सपोज करो, जैसे आपका सपोज करो मैंगनीज प्लस सेवन में है, तो क्या ये अपनी हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट में है? बिल्कुल। तो इसका फर्दर ऑक्सीडेशन, अगर मैं इसका फर्दर ऑक्सीडेशन करना चाहूं तो ये पॉसिबल है क्या? ये पॉसिबल है क्या? नहीं, इट इज नॉट पॉसिबल, क्योंकि हाईएस्ट में पहुंच गया ना यार। प्लस सेवन से प्लस एट प्लस नाइन ये बिल्कुल भी नहीं जा सकता है। ध्यान से सुनो, मैं वापस रिपीट कर रहा हूं, मैं वापस रिपीट कर रहा हूं, मैं वापस रिपीट कर रहा हूं। अगर आपका कोई सा भी एलिमेंट हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट में, तो it can act only as oxidising agent. क्योंकि यार देखो, सपोज करो मैंगनीज आपका प्लस सेवन में है और इसका मैं फर्दर ऑक्सीडेशन कराना चाहूं कि यार मैंगनीज को प्लस एट में ले जाऊं, प्लस नाइन में ले जाऊं, तो ये पॉसिबल है क्या? नहीं, है ना, ये तो पॉसिबल नहीं है, है ना। तो इसका क्या हो सकता है? इसका रिडक्शन हो सकता है, इसका रिडक्शन हो सकता है। मैंगनीज आपका प्लस टू में कन्वर्ट हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। तो अगर सिर्फ और सिर्फ रिडक्शन ही इसका पॉसिबल है, तो रिडक्शन पॉसिबल है तो ये कैसे काम करेगा, कैसे काम करेगा, कैसे काम करेगा? ओनली एज ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह काम करेगा। रिड्यूसिंग एजेंट की तरह तो काम ही नहीं कर सकता, काम ही नहीं कर सकता है, क्योंकि उसका ऑक्सीडेशन तो फर्दर पॉसिबल ही नहीं है। सिर्फ और सिर्फ क्या हो सकता है, उसका रिडक्शन ही हो सकता है। क्लियर है ये चीज? क्लियर है? अगर कोई सा भी एलिमेंट अपनी हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट में है, और हाईएस्ट और लोएस्ट मैंने आपको बता दिया है, तो वो सिर्फ और सिर्फ ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह ही काम कर सकता है। क्लियर? क्लियर? ठीक है। ओ ए क्या है? ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। ओ ए क्या है? ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। अच्छा, नेक्स्ट पॉइंट, इसी नोट का next point, an element, an element having lowest oxidation Lowest oxidation state can act only as reducing agent. क्या ये बात अब आपको समझ में आ रही है? जरा बताओ चैट सेक्शन में, क्या ये बात अब आपको समझ में आई है? कभी क्या ये बात आपको समझ में आई है? बताइए। <clears throat> क्या ये बात समझ में आई है? देखो ना यार, जैसे आपका कार्बन है, जैसे सपोज करो आपका कार्बन ले लेते हैं हम, कार्बन ले लेते हैं, सपोज करो कार्बन आपका माइनस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट में है, है ना, इसमें आपका कार्बन है, तो ये कार्बन की लोएस्ट है, ग्रुप 14 का होता है यार, ग्रुप 14 की लोएस्ट क्या होती है, माइनस फोर होती है। तो क्या इसका रिडक्शन मतलब माइनस फाइव में जाना, माइनस सिक्स में जाना पॉसिबल है क्या? नहीं है, लोएस्ट में पहुंच चुका ना यार, ये ये चीज तो पॉसिबल नहीं है। लेकिन इसका ऑक्सीडेशन माइनस फोर से सपोज करो वो कार्बन जीरो में गया, तो अगर ऑक्सीडेशन तो पॉसिबल है ना यार, और अगर ऑक्सीडेशन पॉसिबल है तो it can act only as reducing agent, reducing agent, reducing agent, only as reducing agent. Clear है? बताइए, ये चीज सही हो गई है, ये चीज सही है, है ना? तो अब मैंने जैसे आपको यहीं पे ही एक क्वेश्चन देता हूं, यहीं पे एक क्वेश्चन देता हूं। जैसे देखो, कार्बन प्लस फोर में है, कार्बन माइनस फोर में है और कार्बन जीरो में है। आपको इन तीनों में बताना है कि वो कैसे बिहेव कर सकता है, एज ऑक्सीडाइजिंग एजेंट या फिर एज रिड्यूसिंग एजेंट या फिर दोनों की तरह वो कर सकता है बिहेव। मेरे को फटाफट से बता दो चैट सेक्शन में, फटाफट से बता दो चैट सेक्शन में, फटाफट से बता दीजिए चैट सेक्शन में, ठीक है, बताओ जरा। हाँ जी, जल्दी से चैट सेक्शन में एक्टिव रहना है भैया, है ना। चैट सेक्शन में सवाल आपसे पूछे जाएंगे, पूछे, पूछता रहूंगा मैं। देखो कार्बन है, कार्बन की हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस फोर होती है, लोएस्ट अपनी माइनस फोर होती है, तो ये हाईएस्ट में है तो it can act only as oxidising agent. O A क्या है? Oxidising agent. Carbon minus four में है, माइनस फोर में तो लोएस्ट में है अपनी, ओनली एज रिड्यूसिंग एजेंट। अब कार्बन जीरो में है, है ना, तो मतलब इंटरमीडिएटरी में है, ना ही हाईएस्ट पे है ना ही लोएस्ट पे है, बीच में है कहीं पे, बीच में है कहीं पे, तो both as oxidising agent and reducing agent, दोनों की तरह काम कर सकता है, दोनों की तरह काम कर सकता है, बोथ। थर्ड में दोनों रहेगा, अगर कोई बीच में है ना यार, ना ही हाईएस्ट पे है ना ही लोएस्ट पे है, तो वो दोनों की तरह काम कर सकता है as oxidising agent as well as as reducing agents, as reducing agents. Clear है?
ये चीज सही है, ये चीज सही है, बहुत सही, बहुत ही शाबाश, बहुत ही सही, बहुत ही सही। चलो चलो, अब जैसे देखो एक और आपको दिखाता हूं, एक और आपको दिखाता हूं। एक आपका स्ट्रक्चर होता है यार, इसका ये आपका PYQ में भी आया हुआ है, इसका स्ट्रक्चर आपसे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में भी पूछ रखा है। मैं आपको दिखाऊंगा जब एंड में हम लोग PYQ करेंगे ना, तो आपको इसका स्ट्रक्चर दिखाऊंगा। अभी भी दिखा रहा हूं, वहां पे भी आपको दिखाऊंगा। ट्राइब्रोमो ऑक्टा ऑक्साइड, अब देखना यहां से जबरदस्त चीज सीखने वाले हो यार, मजा आ जाएगा, यहां से भी मजा आ जाएगा, है ना। पहले तो इसका ये लो B R three O eight, tribromo octa oxide, ठीक है, ट्राइब्रोमो ऑक्टा ऑक्साइड। इसका जरा देखो, इसका स्ट्रक्चर क्या रहता है, इसका स्ट्रक्चर ऐसा रहता है, इसका स्ट्रक्चर ऐसा रहता है। ये स्ट्रक्चर पूछा गया था आपसे, है ना, लेटेस्ट में ही पूछा गया है शायद 18 या 19 में, एग्जैक्टली मैं भूल रहा हूं, लेकिन पूछा गया है स्ट्रक्चर। ये रहा स्ट्रक्चर, ये रहा स्ट्रक्चर। मेरे को यार जरा सा देखो, सुनो ध्यान से, सुनो ध्यान से, सुनो ध्यान से, सुनो ध्यान से, सुनो ध्यान से सुनो। आपका जो बी आर थ्री ओ एट है, मेरे को यार आप क्या करो, इस ब्रोमियम की ऑक्सीडेशन स्टेट निकाल दो, जल्दी से निकाल दो यार। चैट सेक्शन में इस ब्रोमियम की ऑक्सीडेशन स्टेट मेरे को बता दीजिए, बता दो यार, चलो बताओ, ब्रोमियम की ऑक्सीडेशन स्टेट बता दीजिए, बता दीजिए, बता दो ब्रोमियम की ऑक्स, बताओ, बताइए, <clears throat> बताइए कैसे निकालोगे। तीन ब्रोमियम है तो three x plus eight into minus two is what zero. तो एक्स कितना आ चुका है, एक्स कितना आ चुका है, प्लस सिक्सटीन बाय थ्री आ चुका है, प्लस सिक्सटीन बाय थ्री आ चुका है। ध्यान से सुनो यार, यहाँ पे ध्यान से सुनो, ये आपने हमने प्लस सिक्सटीन बाय थ्री बता दिया। अब आपके ये तीन ब्रोमीन दिख रहे हैं ना, देखो यहां पे ये तीन ब्रोमीन दिख रहे हैं, ये भी रहा, ये भी रहा और ये भी रहा, है ना। आप इन तीनों ब्रोमीन की स्ट्रक्चर की हेल्प से, स्ट्रक्चर की हेल्प से आप तीनों ब्रोमीन की इंडिविजुअल ऑक्सीडेशन स्टेट मुझे बता दीजिए। चैट सेक्शन में इंडिविजुअल ऑक्सीडेशन स्टेट तीनों ब्रोमीन की बता दीजिए, फटाफट बता दो यार, फटाफट से बता दीजिए। कैसे करोगे, बॉन्ड तोड़ोगे यार, अल्टीमेटली क्या करोगे, बॉन्ड तोड़ोगे ना यार, आप बॉन्ड तोड़ोगे। देखो यार ये वाला बॉन्ड तोड़ो, ये वाला बॉन्ड तोड़ो, तो ऑक्सीजन और ब्रोमीन, ऑक्सीजन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव, ब्रोमीन कम इलेक्ट्रोनेगेटिव, यहां पे क्या आएगा, प्लस टू आएगा ब्रोमीन पे। ये वाला बॉन्ड तोड़ो प्लस टू, ये वाला बॉन्ड तोड़ो प्लस टू। अच्छा ये वाला बॉन्ड तोड़ेंगे तो कोई भी चार्ज डेवलप नहीं होगा, जीरो जीरो, क्योंकि दोनों साइड क्या है, ब्रोमीन ब्रोमीन है। तो इस वाले ब्रोमीन पे क्या चार्ज आ रहा है, प्लस सिक्स आ रहा है, करेक्ट है, करेक्ट है। ऐसे ही इस वाले पे, राइट वाले पे भी कितना आ जाएगा, प्लस सिक्स आ जाएगा। देखो ना यार, सारे बॉन्ड तोड़ो, सारे बॉन्ड तोड़ो, है ना, ये कितना आ जाएगा यहाँ पे, प्लस सिक्स आ जाएगा। बीच वाला ब्रोमीन है, बीच वाला ब्रोमीन है, ऊपर वाला जब ऑक्सीजन के साथ बॉन्ड तोड़ोगे तो इधर से प्लस टू, नीचे वाले ऑक्सीजन के साथ तोड़ोगे तो इधर से भी प्लस टू, और आजू बाजू वाले ब्रोमीन के साथ तोड़ोगे तो वहाँ से तो चार्ज डेवलप नहीं होगा। यहाँ पे प्लस फोर, यहाँ पे प्लस फोर, यहाँ पे प्लस फोर, करेक्ट। यहाँ तक चीजें क्लियर हैं। अब जरा सबको ऐड करो, एक पे प्लस सिक्स आया है, फिर प्लस फोर आया है, प्लस सिक्स आया है। जब आप सबको ऐड करोगे तो ये कितना आएगा, प्लस सिक्सटीन आएगा। सारे के सारे ब्रोमीन पे अगर मैं ऑक्सीडेशन स्टेट ऐड करूँ तो कितना आएगा, प्लस सिक्स आएगा। और कितने ब्रोमीन पे डिवाइडेड है, थ्री, प्लस सिक्सटीन बाय थ्री। तो ये जो ये लिखा है ना आपने, ध्यान से सुनना, ये जो ये लिखा है प्लस सिक्सटीन बाय थ्री, ये क्या है आपकी एवरेज ऑक्सीडेशन स्टेट। ये क्या है, एवरेज ऑक्सीडेशन स्टेट है। मतलब हमने तीनों ब्रोमीन को एक जैसा मान लिया और उसमें एवरेज हमने निकाल दिया। लेकिन आप अगर आपसे पूछा जाए कि इंडिविजुअली बताइए कि यार कितनी ऑक्सीडेशन स्टेट रहेगी, तो it is plus six plus four plus six, है ना। और अगर आपसे पूछे एवरेज बताओ तो it is sixteen by three, it is sixteen by three. Clear हुई है ये चीज? क्लियर हुई है तो थम्स अप दो चैट सेक्शन में। एक्स वाले मेथड से हमेशा एवरेज ऑक्सीडेशन स्टेट आएगा, तीनों का एवरेज लेंगे हम, बेसिकली ऐड करके divided by number of atoms. और इंडिविजुअली तो हम लोग बॉन्ड तोड़ के निकाल ही सकते हैं यार, वो तो कोई दिक्कत ही नहीं है। इंडिविजुअली तो बॉन्ड तोड़ के निकाल ही सकते हैं। क्लियर? सही है? आगे बढ़े, आगे बढ़े, <clears throat> ठीक है, ऑल राइट। हाँ बस यार पूरा कंसंट्रेशन के साथ देखते जाओगे ना और एंड तक बने रहोगे तो देखना कितना मजा आएगा आप लोगों को, इतने कॉन्सेप्ट निखर निखर के आएँगे अलग अलग तरीके से, शानदार मजा आएगा। बिल्कुल जी बिल्कुल। <laughs> अरे ऑक्सीजन और ब्रोमीन में ऑक्सीजन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है यार, ठीक है। चलिए अब आ जाओ यार आप लोग, जैसे हम लोग इक्विवेलेंट वेट और ये चीजें पढ़ते हैं ना, इक्विवेलेंट वेट इन फैक्टर, है ना, इन चीजों पे हम लोग इन चीजों को देखते हैं। देखो पहले बात तो ये समझो इक्विवेलेंट वेट होता क्या है, इक्विवेलेंट वेट होता क्या है। अब यार जबरदस्त जबरदस्त कॉन्सेप्ट आने वाले हैं, नेक्स्ट लेवल के कॉन्सेप्ट आने वाले हैं, ध्यान यहां लगाइएगा, है ना, कॉन्सेंट्रेशन यहां पे लगाइएगा, ठीक है। देखो equivalent weight of a substance is defined as the weight which combines or displaces 1 gram of hydrogen, 8 gram of oxygen या फिर 35.5 ग्राम ऑफ Cl2। ये क्या है, इसकी डेफिनेशन है।
अगर आपसे कोई डेफिनेशन पूछता है तो उसके, उसको ये बता देना भैया वो खुश हो जाएगा, भैया वो खुश हो जाएगा, करेक्ट। ये उसकी क्या है, डेफिनेशन है, ये उसकी क्या है, डेफिनेशन है। हमारे लिए ये इतनी ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट है, ये फॉर्मूला। हमारे लिए ये फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है, equivalent weight equals to molar mass upon N factor. ये चीज हमारे लिए बहुत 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 ज्यादा जरूरी है, बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है। अच्छा, इस एन फैक्टर को हम लोग वैलेंस फैक्टर भी बोलते हैं, ठीक है। तो देखो, मोलर मास आपको निकालना आता है, हम लोगों ने लास्ट कल ही जो हमने मोल कॉन्सेप्ट पढ़ा था उसमें हमने मोलर मासेस देख लिए थे, ये तो निकालना आता है। क्या मैं आपको एन फैक्टर अभी सिखा दूं? क्योंकि मोलर मास आता है, एन फैक्टर मैं आपको सिखा दूंगा, दोनों को आप डिवाइड करोगे तो इक्विवेलेंट वेट आपके पास आ जाएगा। तो हमारी जो पूरी की पूरी गाड़ी अटकी हुई है, जैसे अभी थोड़ी देर में नॉर्मेलिटी भी आने वाली है, तो पूरी की पूरी जो गाड़ी अटकी हुई है वो कहां पे अटकी हुई है, वो एन फैक्टर पे अटकी हुई है। हमको क्या समझना है, एन फैक्टर समझना है। हमको क्या समझना है, एन फैक्टर समझना है, ठीक है, एन फैक्टर समझना है। इस एन फैक्टर को ही वैलेंस फैक्टर भी बोला जाता है। इसको समझ लेते हैं, इस एन फैक्टर को ही हम लोग वैलेंस फैक्टर भी कहते हैं। इसको बढ़िया तरीके से समझ लेते हैं, ध्यान से सुनना है यार, है ना, ध्यान से सुनना है। यहां पे देखो, यहां पे देखो, यहां पे देखो, जैसे देखो एन फैक्टर अलग अलग सब्सटेंसेस का अलग अलग तरीके से निकालते हैं। एन फैक्टर अलग अलग सब्सटेंसेस का अलग अलग तरीके से निकालते हैं। जैसे देखो, अगर हम लोग बात करें एसिड्स की, देखिए यहां पे देखिए, तो एसिड्स का एन फैक्टर होता है number of H plus ions given. हम यार एसिड को जनरली कैसे डिफाइन करते हैं कि यार जो H plus ions देते हैं वो कौन होते हैं, एसिड होते हैं। वो कौन होते हैं, एसिड होते हैं। तो कितने H plus ion दे रहे हैं वो, वो कहलाएंगे उसके, उसका एन फैक्टर। जैसे देखो, जैसे देखो एग्जाम्पल देखना है यहाँ पे, जैसे आपका HCl कितने H plus दे सकता है, एक H plus दे सकता है, तो ये एन फैक्टर कितना हो गया इसका वन। जैसे आपका H2SO4 कितने आपके H plus दे सकता है, दो दे सकता है, तो आपका एन फैक्टर हो गया कितना, टू। कितना एन फैक्टर हो गया, टू हो गया, ठीक है। जैसे आपका HNO3 कितना आपका H plus ion ये रिलीज कर सकता है, एक कर सकता है, तो एन फैक्टर कितना हो गया, वन हो गया। सही है, यहां तक चीज क्लियर है, है ना, यहां तक चीज क्लियर है। चलो और देखो, और जैसे हम बात करें H3PO4, अब जरा इनके एन फैक्टर बताना मेरे को, इनके एन फैक्टर बताइए, इनके एन फैक्टर बताइए, आपके सामने मैंने लिख रखे हैं आपके, इनके एन फैक्टर बताइए। <clears throat> चलिए चलिए इनके एन फैक्टर बताइए, इनके एन फैक्टर बताइए, इनके एन फैक्टर बताइए। देखो अब इसका एन फैक्टर होता है तीन, है ना, इसका एन फैक्टर होता है दो, इसका एन फैक्टर होता है वन, है ना। अब यहां पे यार ये चीज कैसे है, है ना, यहां पे ये चीज कैसे है ना यार, थोड़ा सा कंसंट्रेशन यार आपको यहां पे रखना पड़ेगा, है ना, थोड़ा सा आपको कंसंट्रेशन यहां पे रखना पड़ेगा, ठीक है, यहां पे आपको कंसंट्रेशन रखना पड़ेगा। एन फैक्टर इसका एक का तीन है, एक का दो है, एक का वन है। अब ये कैसे आ रहा है, कैसे आ रहा है, ये इनके स्ट्रक्चर्स पे बेस्ड होता है, स्ट्रक्चर्स पे बेस्ड होता है। जैसे देखो H three P O four, P double bond O, O H, इनका ऐसा स्ट्रक्चर होता है, मैं बता रहा हूं आपको, देखो मैं बता रहा हूं इनका कैसे, P double bond O, O H, O H और इधर H, H three P O two, है ना, P double bond O, O H, O H, इधर ओ एच, एच और एच, ठीक है। अब आपका देखो एसिड है, ये सारे के सारे क्या हैं, ये एसिड हैं, ध्यान से सुनो, सारे के सारे कौन है, ये एसिड है। तो यार ये आपके एसिड है तो H plus ions release करेंगे। एन फैक्टर क्या होता है, एन फैक्टर क्या होता है, जो एसिड्स का जितने H plus ions निकलेंगे उतना वो एन फैक्टर रहेगा, करेक्ट है, करेक्ट है। अब आपका, आपका वो ही H, वो ही हाइड्रोजन H plus की तरह निकल सकता है जो ऑक्सीजन के साथ जुड़ा है, जो ऑक्सीजन के साथ जुड़ा है वो ही एज H plus निकल सकता है। तो देखो यार ये ऑक्सीजन के साथ जुड़ा है तो H plus की तरह निकल सकता है, ये जुड़ा है निकल सकता है, ये जुड़ा है निकल सकता है। तो यहाँ पे कितने H plus निकल सकते हैं, तीन निकल सकते हैं, इसलिए इसका एन फैक्टर कितना है, तीन है। वो ही हाइड्रोजन H plus की तरह निकल सकता है जो आपका ऑक्सीजन के साथ डायरेक्टली जुड़ा हुआ है, है ना। जैसे देखो ये वाला, ये वाला निकल सकता है, ये वाला निकल सकता है, कितने निकल सकते हैं, दो ही निकल सकते हैं। ये वाला नहीं निकल सकता क्योंकि ये ऑक्सीजन के साथ नहीं जुड़ा हुआ है। तो इसका एन फैक्टर कितना आ रहा है, दो आ रहा है, क्योंकि दो ही H plus निकल सकते हैं। इसमें सिर्फ और सिर्फ एक ही H plus निकल सकता है, ना ही ये निकलेगा ना ही ये निकलेगा। तो एन फैक्टर कितना आ रहा है, वन आ रहा है। एन फैक्टर कितना आ रहा है, वन आ रहा है। क्लियर हुई ये चीजें, है ना, क्लियर हुई है ये चीजें। तो आपको ऐसा नहीं होगा, ऐसा नहीं होगा कि यार सिंपली आपका जितने हाइड्रोजन दिखे उतना आपका एन फैक्टर हो जाएगा, नहीं, आपको इधर देखना पड़ेगा, इधर आपको देखना पड़ेगा स्ट्रक्चर से कि कितने H प्लस निकल सकते हैं, कितने H प्लस निकल सकते हैं। जैसे देखो एक और आपको एक्सेप्शनल केस बताऊं, एक और आपको डिफरेंट केस बताऊं। ये होता है आपका H three B O three, कौन होता है? Boric acid. इसका एन फैक्टर पता है क्या आप लोगों को? बताना जरा चैट सेक्शन में इसका एन फैक्टर एक बार लिखिए आप लोग, इसका एन फैक्टर आप लोग लिखिए। <clears throat> स्ट्रक्चर्स धीरे धीरे आ जाएंगे त्रिशा। इसका एन फैक्टर बताइए बोरिक एसिड का एक बार, बोरिक एसिड का एन फैक्टर बताइए, है ना। अब इसका जो एन फैक्टर होता है वो कितना होता है? वन होता है। इसका एन फैक्टर कितना होता है? वन होता है। अब कैसे होता है, है ना, कैसे होता है वन? अब यही ध्यान से देखो, देखो बोरिक एसिड को मैं कई बार, बोरिक एसिड को आप ऐसे भी लिख सकते हो बी ओ एच होल थ्राइस, ऐसे भी लिख सकते हो बोरिक एसिड को। देखो H three B O three बैठ रहा है, एच तीन बी एक ओ थ्री बैठ रहा है। अब इसको आप पानी में डालो, एसिड की तरह काम कर रहा है तो सॉल्वेंट क्या होगा? पानी होगा। सॉल्वेंट क्या होगा? पानी होगा। H three B O three को आपने पानी में डाला तो ये क्या करता है? पानी मतलब क्या? पानी मतलब H और ओ एच। पानी मतलब क्या? H और OH होता है। तो ये क्या करता है बोरिक एसिड? यहां से एक OH माइनस आयन अपने तरफ ले लेता है, तो ये क्या बना लेता है? B O H four minus one plus पीछे क्या बच गया? देखो ये एक H बच गया ना, H प्लस बच गया। तो अगर ध्यान से देखें हम तो एक अगर ये बोरिक एसिड था तो इसने कितने H प्लस दिए? एक ही तो दिया यार, ध्यान से देखो ना यार, एक बोरिक एसिड ने एक ही तो H प्लस दिया है, तो ऑब्वियसली एन फैक्टर कितना होगा? वन होगा। ऑब्वियसली एन फैक्टर कितना होगा? वन होगा। तो यार ये कुछ गिने चुने स्पेशल केसेस हैं, ये बेसिकली गिने चुने स्पेशल केसेस हैं जो मैंने कवर करवा दी, इसके बाहर नहीं जाएगा, इसके बाहर आपसे चीजें नहीं पूछी जाएंगी, इसके बाहर आपसे चीजें नहीं पूछी जाएंगी। ये चीज क्लियर हो गई है? बताना जरा चैट सेक्शन में, इतना समझ में आ गया है? एसिड्स क्लियर हो गया है? एसिड क्लियर हो गया है? बताओ जरा, बताओ जरा। अब इसमें भी एक जबरदस्त चीज बताऊंगा, है ना। अरे अब देखते जाओ, एकदम बहुत हाई लेवल पे पढ़ रहे हैं यार हम लोग, है ना, जितना रिक्वायर्ड है ना सारी चीजें आपको बढ़िया तरीके से करवा रहे हैं, है ना। लेकिन बस यही होता है कि यार कंसंट्रेशन हम यहाँ पे रखें, है ना, ढंग से हम लोग पढ़ेंगे ना तो मतलब इसकी गारंटी मैं ले रहा हूं कि यार आप लोग खिलाड़ी बन के जाओगे रेडॉक्स के। आज रेडॉक्स का कोई सा भी हम चैप्टर पढ़ते हैं, अगर आप ध्यान यहां लगाते हो तो उसको फोड़ दोगे, उसको फोड़ दोगे, ठीक है। लेकिन कंसंट्रेशन यहां पे बनाए रखें, कंसंट्रेशन यहां पे बनाए रखें। अब देखो, अब आप आ जाओ एक नोट पे, अब आप आ जाओ एक और नोट पे।
आ जाओ एक और नोट पे। अब यहाँ पे मैं कुछ, यहाँ पे मैं कुछ इक्वेशंस लिखूँगा और उनके आपको एन फैक्टर बताने होंगे, उनके आपको एन फैक्टर बताने होंगे। ध्यान से देखना यार, ध्यान से देखना, ध्यान से देखना, ध्यान से देखना। पहली इक्वेशन है H three P O four plus N A O H, ठीक है। ये है आपका, सपोज करो N A H two P O four plus H two O, ठीक है। मैं आपको यहां पे तीन इक्वेशन लिख रहा हूं, तीन इक्वेशन लिख रहा हूं, ठीक है, तीन इक्वेशन लिख रहा हूं। देखो एक बार, आपको एन फैक्टर निकालना है किसका, आपको एन फैक्टर निकालना है इसका, H three P O four का एन फैक्टर आपको निकालना है इन तीनों इक्वेशंस में। जरा फटाफट से फटाफट से बता दो चैट सेक्शन में, <clears throat> फटाफट से फटाफट से चैट सेक्शन में बता दीजिए। इंस्टाग्राम पे कांटेक्ट कर लीजिएगा मेरे को, इंस्टाग्राम पे मैसेज भेज दीजिएगा अगर कोई कोई समस्या है तो। बताओ बताओ <clears throat> बताइए, है ना। अब देखो, अब यहां पे अभी अभी हम थोड़ी देर पहले H three P O four का एन फैक्टर कितना पढ़ के आए हैं, तीन पढ़ के आए हैं, तीन पढ़ के आए हैं, है ना। देखो अब आपका, अब आपका एन फैक्टर अगर रिएक्शन दे रखी हो तो हम लोग कैसे करते हैं, एन फैक्टर अगर आपकी रिएक्शन दे रखी हो तो हम कैसे करते हैं, ये अब आपको देखना है, ये आपको देखना है कैसे। यहां पे देखो यार आपके कितने हाइड्रोजन एटम्स हैं, कितने आपके H plus ions निकल सकते हैं, तीन निकल सकते थे, कितने निकल सकते थे, तीन निकल सकते थे रिएक्टेंट में, है ना। आपके यहां पे दो अभी भी प्रेजेंट हैं, मतलब तीन आपके पहले थे, दो आपके बाद में हैं, तो आपने कितने रिलीज करे? अरे यार तीन पहले थे, दो अभी भी आपने रख रखे हैं, मतलब एक ही तो रिलीज करा होगा, और उस एक ही रिलीज होने पे आपका ये उधर सोडियम आ चुका है, ठीक है। तो इसका एन फैक्टर कितना आ रहा है, वन आ रहा है, क्योंकि यार पहले तीन लेके बैठे थे, बाद में आपके दो आपने अभी भी रख रखे हैं, तो इसका मतलब एक ही रिलीज करा होगा, एक रिलीज करा होगा, तो एन फैक्टर कितना आ रहा है, वन आ रहा है। ऐसे ही आपके देखो सेकंड देखो, यहां पे तीन थे और यहां पे एक हाइड्रोजन आपने अभी भी रख रखा है, है ना। तो तीन इनिशियली थे, एक आपने अभी भी रख रखा है, तो उसका मतलब कितने रिलीज करे हैं, दो रिलीज करे हैं, दो रिलीज करे हैं, तो एन फैक्टर कितना आ गया, दो। जितने रिलीज करोगे उतना ही तो एन फैक्टर होता है, उतना ही तो एन फैक्टर होता है, करेक्ट। अब यहाँ पे तीन थे, यहाँ पे तीन थे, और यहाँ पे भैया एक भी हाइड्रोजन नहीं है, मतलब तीन थे इनिशियली, बाद में एक भी नहीं है, मतलब तीनों के तीनों निकाल दिए, तीनों के तीनों निकाल दिए, तीनों निकाल दिए, तो एन फैक्टर कितना आ गया, तीन आ गया। एन फैक्टर कितना आ गया, तीन आ गया। तो देखो यार, एन फैक्टर सेम सब्सटेंस का वेरी कर सकता है, अलग अलग रिएक्शन में अलग अलग वो जरूर हो सकता है। अगर आपसे सिंपली वो पूछ लेता है कि H three P O four का एन फैक्टर बताओ, कोई उसने रिएक्शन नहीं दे रखी है, तो सिंपली आप एन फैक्टर कितना बोलोगे, तीन बोलोगे, जो मैक्सिमम है। लेकिन अगर रिएक्शन दे रखी है तो इस तरीके से हम लोग रिएक्शन से चलेंगे, रिएक्शन से चलेंगे। अगर रिएक्शन नहीं दे रखी तो कितना है H three P O four का, तीन है। लेकिन अगर रिएक्शन दे रखी है, रिएक्शन अगर दे रखी है तो रिएक्शन के हिसाब से चलेंगे, कोई लोड ही नहीं है यार, कोई भी लोड नहीं है, कोई भी दिक्कत नहीं है, कोई भी दिक्कत नहीं है। क्लियर है? एसिड समझ में आ गया है, एसिड समझ में आ गया है। आगे बढ़े, बताओ जरा, <clears throat> आगे बढ़े। एन फैक्टर एसिड का समझ में आ गया है, एन फैक्टर एसिड्स का आई होप समझ में आ गया होगा। हम सब दे दो चैट सेक्शन में। नेक्स्ट हम देखते हैं एन फैक्टर बेस का। एन फैक्टर पढ़ रहे हैं अभी हम, है ना, एन फैक्टर पढ़ रहे हैं। नेक्स्ट किसका देखते हैं, बेस का एन फैक्टर देखते हैं, बेस का एन फैक्टर देखते हैं। Number of OH minus ion given, कितने वो OH माइनस आयन दे सकता है, कितने वो OH माइनस आयन दे सकता है, वो क्या हो जाएगा, बेस का एन फैक्टर हो जाएगा। जैसे देखो आपका NaOH कितने दे सकता है, कितने OH माइनस आयन दे सकता है, एक दे सकता है ना, एन फैक्टर कितना हो गया, वन हो गया। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड कितने दे सकता है, दो दे सकता है, तो दो हो गया। एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड कितने दे सकता है, तीन दे सकता है, तो तीन हो गया, तीन दे सकता है तो तीन हो गया है, ठीक है। चौकोस्पाक अगर H three P O two होता तो उस, उस तरीके से चलते कि वहां पे एक ही हाइड्रोजन निकल सकता था, तो उसका तो वन ही रहेगा, उसका तो वन ही रहेगा। क्लियर है? जितने यार OH माइनस आयन देगा उतने ही आपके एन फैक्टर होगा। अब यार सारे के सारे आसान है, अब सारे के सारे आसान है। हमने एसिड देख लिया, बहुत अच्छे से देख लिया, अब सारे के सारे आसान है। बेस का इतना सही होता है, बेस का इतना सही होता है। जैसे देखो थर्ड होते हैं आपके सॉल्ट्स, थर्ड होते हैं आपके सॉल्ट्स, ठीक है। तो सॉल्ट्स का एन फैक्टर क्या होता है, N factor is total positive charge और टोटल नेगेटिव चार्ज। मतलब आप यार टोटल पॉजिटिव चार्ज बता दो या फिर आप टोटल नेगेटिव चार्ज बता दो सॉल्ट का, वो क्या हो जाएगा, उसका एन फैक्टर हो जाएगा। अब मैं कुछ यहाँ पे लिखता हूं, यहाँ पे मैं कुछ सॉल्ट लिखता हूं, उसका एन फैक्टर बताना आप लोग, है ना। जैसे NaCl है, इसका एन फैक्टर बताओ। MgCl2 है, इसका एन फैक्टर बताओ, ठीक है। AlCl3 है, इसका एन फैक्टर बताओ। Al2SO4 थ्राइस, सॉल्ट लिखे हैं मैंने सारे, इसका एन फैक्टर बताइए, इसका एन फैक्टर बताइए। चलो भैया, चलो भैया, ग्रेट, हाँ जी। <clears throat> टोटल पॉजिटिव चार्ज और टोटल नेगेटिव चार्ज, या तो टोटल पॉजिटिव चार्ज बता दो या फिर टोटल नेगेटिव चार्ज बता दो। चलिए करो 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 करो, आराम से करो, आराम से करो, है ना। अभी हम लोग एन फैक्टर को बहुत बहुत वास्ट तरीके से पढ़ने वाले हैं। <clears throat> क्या देखना है, टोटल पॉजिटिव चार्ज देखना है या टोटल नेगेटिव चार्ज देखना है? सिंपली देखो ना यार, यहाँ पे सोडियम किसमें एग्जिस्ट करता है, प्लस वन में, ठीक है। क्लोरीन किसमें करता है, माइनस वन में। टोटल पॉजिटिव बता दो या टोटल नेगेटिव बता दो, क्योंकि यार देखो जो सॉल्ट होता है ना वो ओवरऑल इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होता है। जो सॉल्ट होता है वो ओवरऑल इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होता है, तो जितना यार पॉजिटिव चार्ज रहेगा ना उतना ही आपका नेगेटिव चार्ज रहेगा ही रहेगा, है ना। तो कुछ भी बोल दो यार आप, आप तो या तो पॉजिटिव बता दो या नेगेटिव बता दो, तो एन फैक्टर कितना हो गया, वन हो गया। पॉजिटिव चार्ज भी प्लस वन है, नेगेटिव चार्ज भी माइनस वन है, तो एन फैक्टर वन हो गया। एन फैक्टर में केवल मैग्नीट्यूड लेते हैं, प्लस माइनस नहीं लगाते हम लोग, प्लस माइनस कुछ भी नहीं लगाते हैं, केवल मैग्नीट्यूड, ठीक है। अच्छा मैग्नीशियम किसमें, प्लस टू में एग्जिस्ट करता है, क्लोरीन माइनस वन में ही करता है, लेकिन ऐसे कितने हैं, दो हैं, तो माइनस वन इंटू टू, तो टोटल नेगेटिव चार्ज भी माइनस टू है, टोटल पॉजिटिव चार्ज प्लस टू है, तो एन फैक्टर कितना हो गया, दो हो गया। कुछ भी बता दो यार, टोटल पॉजिटिव बता दो या टोटल नेगेटिव बता दो, एक ही बात है, एक ही बात है, ठीक है। अब आ जाओ A L C L three पे, इधर प्लस थ्री, इधर क्लोरीन माइनस वन में ही करेगा, क्लोरीन तो माइनस वन में ही करता है, माइनस वन इंटू तीन, तो total negative charge minus three, total positive charge plus three, तो एन फैक्टर कितना हो गया, तीन हो गया, तीन हो गया। अब जरा इसका बताओ, A L two S O four whole था इसका, एल्यूमिनियम किसमें करता है यार, प्लस थ्री में करता है ना, किसमें करता है, प्लस थ्री में, और ऐसे कितने हैं, दो हैं, तो प्लस थ्री इंटू टू कितना चार्ज, प्लस सिक्स। अच्छा S O four, S O four ऐसे एग्जिस्ट करता है सल्फेट में, कैसे एग्जिस्ट करता है, सल्फेट में करता है, तो यहां पे कितना चार्ज है, माइनस टू, लेकिन इंटू थ्री, तो total negative charge minus six, तो total positive plus six, total negative minus six, N factor six. बताओ जरा, आसान है, बहुत आसान है, बहुत आसान है, क्लियर है, बताइए बताइए, क्लियर है?
हाँ जी हाँ जी, बिल्कुल ओपी जी ओपी है। <laughs> ठीक है, समझ में आ गया है, आगे बढ़े आगे बढ़े आगे बढ़े, आराम से, है ना, आगे बढ़ते हैं, चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, अगर आपका कोई, अगर आपका कोई चार्ज प्रेजेंट है तो एन फैक्टर हम कैसे निकालते हैं? अगर कोई चार्ज प्रेजेंट है तो एन फैक्टर कैसे निकालते हैं? N factor is simply charge. जितना यार उस पर चार्ज है वो ही उसका एन फैक्टर। मैं बता रहा हूँ ना, अब तो बहुत आसान है चीजें, अब तो बहुत आसान है चीजें, अब तो बहुत आसान है चीजें, है ना, अब तो बहुत आसान है चीजें। N factor is simply what charge. जैसे देखो एन ए प्लस है तो उस पर कितना चार्ज है, प्लस वन चार्ज है ना, तो एन फैक्टर कितना हो गया, वन हो गया। M G plus two charge कितना है, चार्ज कितना है, प्लस टू चार्ज है, तो एन फैक्टर कितना हो गया, two. Aluminium plus three charge कितना है, प्लस थ्री, तो एन फैक्टर कितना हो गया, तीन। सी एल माइनस चार्ज कितना है, माइनस वन, एन फैक्टर कितना हो गया, वन। एन फैक्टर में केवल क्या लेना है, मैग्नीट्यूड, केवल क्या लेना है, मैग्नीट्यूड लेना है, मैग्नीट्यूड लेना है, ठीक है। जैसे O two minus, N factor कितना हो गया, कितना हो गया, दो हो गया। एन फैक्टर कितना हो गया, दो हो गया। क्लियर, क्लियर है, सही है, सही है। केवल और केवल जो चार्ज प्रेजेंट रहेगा वो ही हो जाएगा उसका एन फैक्टर। ऐसे ही देखो, अगर कोई एलिमेंट है, अगर कोई एलिमेंट है तो एलिमेंट का एन फैक्टर क्या होता है, N factor is its valency. कितनी वैलेंसी? जैसे देखो सोडियम है, सोडियम की कितनी वैलेंसी होती है बताओ, सोडियम की कितनी वैलेंसी होती है? सोडियम की वैलेंसी कितनी होती है, वन होती है, है ना, तो एन फैक्टर कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। मैग्नीशियम की कितनी होती है, टू होती है, तो एन फैक्टर कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा। सही है ना, बहुत आसान है यार। एल्यूमिनियम की कितनी होती है, तीन होती है, तो एन फैक्टर तीन हो जाएगा। क्लोरीन की कितनी होती है, वैलेंसी कितनी होती है, एक होती है, है ना, माइनस वन होती है, वो एक होती है, है ना, तो यहाँ पे एन फैक्टर कितना हो गया, वन हो गया। ऑक्सीजन की कितनी होती है, दो होती है वैलेंसी, तो एन फैक्टर कितना हो गया, कितना हो गया, टू हो गया। आ रही है बात समझ में, आ रही है बात समझ में, है ना। सिंपली उसकी वैलेंसी, सिंपली उसकी वैलेंसी, ठीक है, सिंपली उसकी वैलेंसी। अब हम लोग एक और नेक्स्ट लेवल जाने वाले हैं ऑक्सीडेशन नंबर में। तैयार हो तो थम्स अप दो चैट सेक्शन में। नेक्स्ट लेवल जाएँगे हम लोग हमारे एन फैक्टर में, नेक्स्ट लेवल जाएँगे, नेक्स्ट लेवल जाएँगे, ठीक है, नेक्स्ट लेवल जाएँगे अब हम लोग हमारे एन फैक्टर में। तैयार हो तो फटाफट से थम्स अप दो। चलो राइट। चलिए, है ना, अब नेक्स्ट लेवल चलेंगे ना यार, सारी चीजें कवर करनी है। हाँ जी, हाँ जी, चलो चलो चलो, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, ग्रेट करणवीर, अमन, यशी, आर्या, कृष्णा, स्नेहा, निखिल, नमन, पूजा, चलिए चलिए चलिए, बहुत शाबाश, आ जाओ भैया, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ। चलो अब हमको देखना है एन फैक्टर फॉर रिएक्शंस, है ना, ध्यान यहाँ लगाना है ना, वरना उड़ जाओगे यार, है ना, वरना थोड़ी इसमें डिफिकल्टी आने वाली है, थोड़ी सी डिफिकल्टी आ जाएगी वरना, है ना। ध्यान यहाँ लगाओगे ना तो मजा आ जाएगा, मजा आ जाएगा। दस मिनट की बात है, कितनी, दस मिनट की बात है, है ना। देखो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखो, चलो यहाँ पे देखो, एन फैक्टर फॉर रिएक्शन, अगर रिएक्शन दे रखी होती है तो उसमें हम लोग एन फैक्टर कैसे निकालते हैं। एन फैक्टर हम लोग निकालते हैं summation, summation change in oxidation number into number of atoms, number of atoms. अच्छा, ये सबमिशन क्या होता है, एडिशन, है ना। इस प्रोडक्ट का हमको एडिशन लेना है। अभी देखना, अभी तरी, अभी आपको चीजें समझ में आ जाएँगी, अभी देखना आपको चीजें समझ में आ जाएँगी। क्या है, summation change in oxidation number into number of atoms, into number of atoms. ध्यान लगाना यहाँ पे, यहाँ पे ध्यान लगाना, यहाँ पे ध्यान लगाना। जैसे एक है आपका के एम एन ओ फोर, ठीक है, इसमें यार जो मैंगनीज है ना, इसकी जरा ऑक्सीडेशन स्टेट बता दो आप मेरे को फटाफट से, चैट सेक्शन में इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट बता दीजिए मेरे को, मैंगनीज की बताना जरा यार, फटाफट से बताओ इसकी आप ऑक्सीडेशन स्टेट बता दो मैंगनीज की, बताओ जरा चैट सेक्शन पे बताओ कितनी है, कितनी हो रही है मैंगनीज की ऑक्सीडेशन स्टेट के एम एन ओ फोर में, के एम एन ओ फोर में कितनी है, कितनी है? बिल्कुल देखो ना यार, आपका पोटेशियम तो प्लस वन में रहता है, ये तो प्लस वन में है, है ना। मैंगनीज की निकालनी है x plus four into minus two is what zero, तो एक्स कितना आ रहा है, प्लस सेवन आ रहा है। ये चीज तो हमने देख ली है, ये चीज तो हमने देख ली ही है, देख ली है, ठीक है। अब देखो ध्यान से सुनो यहाँ पे, अब मैं हर किसी की आपको ऑक्सीडेशन स्टेट, आ, बताने वाला हूं हर किसी मीडियम में, और एन फैक्टर भी बताने वाला हूं। देखो यहाँ पे, यहाँ पे देखो, एसिडिक मीडियम अगर होता है, एसिडिक मीडियम होता है तो के एम एन ओ फोर आपका जो मैंगनीज है प्लस सेवन से जाता है प्लस टू में। किसमें जाता है? प्लस टू में। न्यूट्रल मीडियम है तो उसमें जाता है प्लस फोर में, और बेसिक मीडियम है तो जाता है एम एन प्लस सिक्स में। पहली बात तो ये plus two, plus four, plus six याद रखने हैं आपको। तो ये प्लस टू है, प्लस फोर है, प्लस सिक्स है, ये याद रखने हैं आप लोगों को, ठीक है। एसिडिक मीडियम में प्लस सेवन से प्लस टू, न्यूट्रल में प्लस सेवन से प्लस फोर, बेसिक मीडियम में प्लस सेवन से प्लस सिक्स, ठीक है। अब हमको इनका एन फैक्टर चाहिए। क्या चाहिए? एन फैक्टर चाहिए। कैसे निकालते हैं N factor? Change in oxidation number into number of atoms. तो देखो यहां पे ऑक्सीडेशन नंबर प्लस सेवन था, कहां पे गया? प्लस टू पे गया। जरा बताना कितना चेंज हुआ? प्लस सेवन से प्लस टू गए तो कितना चेंज हुआ? पांच का चेंज हुआ। कितना चेंज हुआ? पांच का चेंज हुआ, ठीक है। Change in oxidation number is five into number of atoms. तो देखो यार मैंगनीज के यहां पे नंबर ऑफ एटम्स कितने? एक ही तो है। मैंगनीज का नंबर ऑफ एटम कितना है? एक ही है, है ना। तो five into one, N factor कितना आ गया? पांच आ गया। अब देखो न्यूट्रल मीडियम में प्लस सेवन से कहां गए हो? प्लस फोर में गए हो। जरा बताना कितना चेंज हुआ है। प्लस सेवन से प्लस फोर गए हो, कितना चेंज हुआ है? तीन का चेंज हुआ है, तीन लिख दिया। इनटू नंबर ऑफ एटम, तो नंबर ऑफ एटम तो देखो मैंगनीज के कितने हैं? एक ही है, एक ही है। थ्री इंटू वन क्या हो गया? थ्री आ गया। प्लस सेवन से प्लस सिक्स गए हो, एन फैक्टर कितना है आपका? चेंज कितना हुआ है? प्लस सेवन से प्लस सिक्स गए हो तो चेंज कितने का हुआ है? एक का हुआ है, बिल्कुल। नंबर ऑफ, uh, मैंगनीज एटम कितने हैं? एक ही है, तो वन इंटू वन, ये क्या आ गया? वन आ गया। ये क्या आ गया? वन आ गया। करेक्ट है, ये चीज समझे हैं। एक और देखो, एक और देखो, K two C R two O seven, इसको हमने डाला एसिडिक मीडियम में। किसमें डाला? एसिडिक मीडियम में डाला। ये कन्वर्ट हो जाता है क्रोमियम प्लस थ्री में। जरा यार मेरे को यहां पे क्रोमियम का ऑक्सीडेशन स्टेट बताइए। K two C R two O seven में क्रोमियम का ऑक्सीडेशन स्टेट जल्दी से चैट सेक्शन में बता दो। बताओ जल्दी से चैट सेक्शन में बताइए, जल्दी से चैट सेक्शन में बताइए। K two C R two O seven का, K two C R two O seven का कैसे निकालोगे? पोटेशियम कितने हैं? दो, तो two into plus one plus chromium two X plus seven into minus two is what? Zero. तो एक्स कितना आ रहा है? प्लस सिक्स आ रहा है, प्लस सिक्स आ रहा है, बिल्कुल प्लस सिक्स आ रहा है, प्लस सिक्स आ रहा है। तो प्लस सिक्स से कहां गए हो? प्लस थ्री गए हो, तो चेंज कितने का है यार? प्लस सिक्स से प्लस थ्री गए हो तो चेंज कितने का है? तीन का चेंज है ना, तीन का चेंज है। इनटू नंबर ऑफ एटम, तो ध्यान लगाओ क्रोमियम के कितने एटम्स हैं? दो एटम हैं, रिएक्टेंट की बात कर रहे हैं हम, प्रोडक्ट की बात नहीं कर रहे। नंबर ऑफ एटम्स हम कहां पे देख रहे हैं? रिएक्टेंट में देख रहे हैं, रिएक्टेंट में देख रहे हैं, ठीक है। तो रिएक्टेंट में आपके नंबर ऑफ क्रोमियम एटम्स कितने हैं? दो। तो इंटू टू करना नहीं भूलना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये क्या आया? एन फैक्टर सिक्स आया। ये एन फैक्टर कितना आया? सिक्स आया। एन फैक्टर कितना आया? सिक्स आया। आइए बात समझ में, है ना। जैसे देखो एक और का, अब आप लोग इनका एन फैक्टर बताइएगा मेरे को, इनका आप मुझे एन फैक्टर बताइए। ये एक इक्वेशन लिख रखी है और ये एक इक्वेशन लिख रही है, आप इनका एन फैक्टर मुझे बताइए, चैट सेक्शन में बताओ, वन और टू, है ना। इनका मुझे आप एन फैक्टर बताइए, मजा आएगा अभी इसमें, मजा आएगा। चलो बताओ, दोनों का एन फैक्टर बताओ। <clears throat> बताओ दोनों का एन फैक्टर बताइए मेरे को। <clears throat> चलो चलिए बताइए, दोनों का एन फैक्टर बताइए। कुछ नहीं, change in oxidation number into number of atoms, change in oxidation number into number of atoms. देखो अब यहां पे मजा आने वाला है, मजा आने वाला है। इस ऑक्सीजन का जरा ऑक्सीडेशन नंबर निकालो, यहां पे कैसे निकालोगे? Two into plus one plus two into x is what zero, तो एक्स कितना आ रहा है? माइनस वन आ रहा है, करेक्ट। यहां पे माइनस वन था और यहां पे तो ऑब्वियसली जीरो रहेगा यार, ये ऑक्सीजन है ना ओ टू, तो ये ऑक्सीजन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन है, तो यहां पे अगर मैं बॉन्ड तोड़ूंगा तो कोई भी चार्ज डेवलप नहीं होगा, क्योंकि दोनों के दोनों एटम क्या है? सेम है। दोनों के दोनों एटम क्या है? सेम है। तो यहां पे तो ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है? जीरो है। तो माइनस वन से जीरो जा रहा है, चेंज कितने का ये बताओ, केवल चेंज देखना है, है ना, केवल चेंज देखना है, केवल चेंज देखना है। माइनस वन से जीरो जा रहा है, चेंज कितने का? एक का चेंज है, एक का चेंज है, into number of atoms, into number of atoms. जरा बताना है यहाँ पे ऑक्सीजन के कितने एटम्स हैं? ये चीख चीख के कह रहा है दो एटम हूं मैं, तो इनटू टू, तो एन फैक्टर कितना आया है? टू आया है। एन फैक्टर कितना आया है? टू आया है। क्लियर हुआ है ये बताओ पहले मेरे को, थम्स अप दो चैट सेक्शन में अगर ये वाला पॉइंट, ये वाला एग्जाम्पल क्लियर हो गया है तो। उसके बाद मैं नेक्स्ट एग्जाम्पल की तरफ चलता हूं, उसके बाद मैं नेक्स्ट एग्जाम्पल की तरफ चलता हूं, ठीक है। ये चीज क्लियर हो गई है। अब बताओ जरा नेक्स्ट वाले का, नेक्स्ट वाले का क्या होगा, नेक्स्ट वाले का क्या होगा। अब देखना ये और भी जबरदस्त है, और भी जबरदस्त है। बताओ बताओ कैसे। जैसे देखो यार, जैसे देखो जरा इसको उड़ाओ, यहां पे देखो, अभी यहां पे, यहां पे कॉन्सेंट्रेशन रहेगी ना तो मजा आ जाएगा, मजा आ जाएगा। देखो यहां पे, यहां पे देखो आपका F E C two O four है, F E C two O four है ना, F E C two O four है।
F E C two O four है। तो ये आपका पहले आप इन्हें तोड़ो, पहले आप इन्हें बॉन्ड मतलब आयंस में तोड़ो। तो देखो आयरन पे क्या चार्ज होएगा, प्लस वन प्लस टू होएगा, और इस पे होगा C two O four two minus, क्योंकि यार ये ऑक्सलेट है, इसको हम क्या बोलते हैं, ऑक्सलेट आयन भी बोलते हैं। इसको हम क्या बोलते हैं, ऑक्सलेट आयन भी बोलते हैं। तो आयरन की ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी है, प्लस टू है इसमें, करेक्ट। तो यहाँ पे यार आयरन प्लस टू से प्लस थ्री गया है। ध्यान से सुनना यार यहाँ पे प्लीज यार, है ना, मैं बहुत ज्यादा स्ट्रेस इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे ये जबरदस्त बात आने वाली है, अभी जबरदस्त बात आने वाली है। आयरन आपका प्लस टू से प्लस थ्री पे गया है। मेरे को जरा ये बताना कितने का चेंज हुआ है, कितने का चेंज हुआ है, कितने का चेंज हुआ है, एक का चेंज हुआ है into number of atoms. Iron के कितने एटम है यहाँ पे, आयरन के कितने एटम है यहाँ पे, एक एटम है, तो वन इंटू वन, ये आ गया वन, ये आ गया वन। जरा यहाँ पे जो ऑक्सलेट आयन है C two O four two minus, यहाँ पे मेरे को कार्बन का ऑक्सीडेशन नंबर बताना चैट सेक्शन में, कार्बन का ऑक्सीडेशन नंबर बताइए चैट सेक्शन में मेरे को C two O four two minus में कार्बन का ऑक्सीडेशन नंबर बता दो, ऑक्सीडेशन नंबर बता दो, बताओ कैसे निकालोगे। Two x plus four into minus two is what, minus two, ऐसे से निकालोगे। तो कार्बन का कितना आ रहा है, प्लस थ्री आ रहा है। तो कार्बन यहाँ पे इसको ऐसा करते हैं, ब्लू से लिखते हैं, कार्बन यहाँ पे प्लस थ्री में है और सी ओ टू में कार्बन प्लस फोर में है। तो बच्चा यहाँ पे कार्बन का भी चेंज हो रहा है, आयरन का तो हो ही रहा है, कार्बन का भी साथ साथ में चेंज हो रहा है। तो यहाँ पे कार्बन प्लस थ्री से जा रहा है प्लस फोर, तो कितने का चेंज है, कितने का चेंज है, एक का चेंज है। प्लस थ्री से प्लस फोर गया, कितने का चेंज है, एक का चेंज है। Into number of carbon atoms, यहाँ पे देखोगे रिएक्टेंट में कितने हैं कार्बन एटम, दो हैं, तो इनटू टू। तो अब आपको टोटल एन फैक्टर बताना होता है। तभी तो देखो यहाँ पे यार मैंने सबमिशन लिखा था, यहाँ पे देखो सबमिशन लिखा था, टोटल बताते हो आप हमेशा। तो मतलब एक का वन आया है, एक का टू आया है, तो total N factor one plus two is what, three. समझ में आ गया है तो थम्स अप दे दो चैट सेक्शन में, वीडियो को लाइक भी कर दो। आई है बात समझ में? अरे ये डिस्प्रोपोर्शनेशन कहाँ है, इसको थोड़ी ना डिस्प्रोपोर्शनेशन रिएक्शन बोलते हैं। डिस्प्रोपोर्शनेशन अभी आने वाली है समर्थ, डिस्प्रोपोर्शनेशन अभी आने वाली है। क्लियर हुई ये चीज? अरे भाई भांगड़ा हो रहा है बाहर, किसी की शादी हो रही है यार, हैं ढोल नगाड़े बज रहे हैं।
क्लियर? अभी आएंगे ऐसे ही क्वेश्चन और आएंगे तौरसा, और आएंगे ऐसे ही क्वेश्चन। क्लियर? क्लियर? सही है। अभी देखो, अभी जैसे कुछ बच्चे डिस्प्रोपोर्शनेशन बोल रहे थे, अब चलो डिस्प्रोपोर्शनेशन में लेके चलता हूं, वहां पे आपको नया फंडा सिखाऊंगा, वहां पे आपको नया फंडा सिखाऊंगा। एकदम तगड़ी तरीके से पढ़ रहे हैं, है ना, तगड़ी तरीके से पढ़ रहे हैं, है ना, ठीक है। चलो अब चलो नेक्स्ट की तरफ चलो, डिस्प्रोपोर्शनेशन रिएक्शन देखो। यस, डिस्प्रोपोर्शनेशन रिएक्शन देखो, डिस्प्रोपोर्शनेशन रिएक्शन। अरे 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 भाई क्या बात है, हैं? डांसिंग हो रही है बाहर। हाँ आप रुको, मैं नाच के आता हूँ, हैं? मैं, मैं थोड़ा खुशियां मना के आता हूँ। ओए होए होए, हैं, स्माइलीज डांस वाली, क्या बात है, हैं। चलो डिस्प्रोपोर्शनेशन रिएक्शन देखो अब, हैं, डिस्प्रोपोर्शनेशन रिएक्शन देखो, डिस्प्रोपोर्शनेशन रिएक्शन। आप लोगों को आवाज आ रही है क्या ये, या फिर ये माइक इतना केपेबल है कि ये बाहर की नॉइज नहीं ले रहा है? आपको आ रही है क्या? हाँ जी <clears throat> ठीक है, चलो चलिए चलिए चलिए, हैं स्टार्ट करते हैं डिस्प्रोपोर्शनेशन रिएक्शन, है ना। हाँ चौकोस बाग ऑक्सीजन का जनरली हम लोग चेंज इन ऑक्सीडेशन नंबर नहीं कंसिडर करते हैं रिएक्शंस में, ठीक है। चलो चलो, है माइक इतना केपेबल है, हैं माइक इतना केपेबल है, बाहर की नहीं ले रहा है, बहुत सही है ना, बहुत सही बहुत सही। चलो आ जाओ डिस्प्रोपोर्शनेशन रिएक्शन। डिस्प्रोपोर्शनेशन रिएक्शन पहले होती क्या है इसको समझो, है ना। Reaction, reaction in which, in which same element, in which same element undergoes oxidation and reduction simultaneously. मतलब एक ही साथ, एक ही साथ एक ही एलिमेंट का ऑक्सीडेशन भी हो रहा होता है, एक ही उसी एलिमेंट का रिडक्शन भी हो रहा होता है। सेम एलिमेंट का ऑक्सीडेशन भी हो रहा होता है, सेम एलिमेंट का रिडक्शन भी हो रहा होता है। इस रिएक्शन को हम क्या बोलते हैं? डिस्प्रोपोर्शनेशन रिएक्शन बोलते हैं। जैसे देखो, जैसे देखो आपका Cl2 है, ठीक है, इसको अगर आप थोड़ा सा बेसिक कंडीशन में लेते हो, बेसिक कंडीशन सपोज करो कोल्ड एंड डाइल्यूटली, कोल्ड एंड डाइल्यूटली, तो ये कन्वर्ट हो जाता है Cl माइनस में प्लस ClO माइनस में। अब जरा देखो यार, क्या यहां पे क्लोरीन की ऑक्सीडेशन स्टेट जीरो है? जरा बताना चैट सेक्शन में, क्लोरीन की ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है? जीरो है यहां पे, ये चीज सही है बिल्कुल। यहां पे कितनी है? चार जने हैं यार, यहां पे तो ये माइनस वन है, यहां पे कितनी है? सी एल ओ माइनस में, क्लोरीन की कितनी है? X plus one into minus two, oxygen की तो माइनस टू ही रहेगी, इज माइनस वन। एक्स की कितनी है? प्लस वन, एक्स की कितनी है? प्लस वन। तो जीरो से माइनस वन गए हो, ये प्रोसेस कौन सा है बताइए? जीरो से माइनस वन गए हो मतलब ऑक्सीडेशन नंबर कम हुआ है, ये प्रोसेस क्या है? रिडक्शन, ठीक है। और जीरो से प्लस वन गए हो, ये प्रोसेस क्या है? ऑक्सीडेशन। तो देखो सेम एलिमेंट का, किसका, किसका? क्लोरीन का ही ऑक्सीडेशन हो रहा है, क्लोरीन का ही रिडक्शन हो रहा है। ऐसी रिएक्शंस को क्या बोलते हैं? डिस्प्रपोर्शनेशन रिएक्शन। सेम एलिमेंट का ऑक्सीडेशन, सेम एलिमेंट का रिडक्शन। सही है, सही है। अब जैसे देखो, जैसे देखो एक और एग्जाम्पल, एक और एग्जाम्पल सी एल टू और अगेन बेसिक कंडीशन ले रखी है, ठीक है, hot and concentrated, hot and concentrated, ये जाता है सी एल माइनस में plus C L O three minus में, करेक्ट, करेक्ट। अच्छा देखो यहाँ पे यार, यहाँ पे ऑक्सीडेशन स्टेट जीरो, यहाँ पे माइनस वन, यहाँ पे निकालोगे तो प्लस फाइव आएगी, प्लस फाइव आएगी, ठीक है। ये प्रोसेस क्या है? जीरो से माइनस वन रिडक्शन, जीरो से माइनस वन रिडक्शन। ये प्रोसेस क्या है? ये प्रोसेस क्या है? ऑक्सीडेशन। ये प्रोसेस क्या है? ऑक्सीडेशन है। मेरी बात सुनो अब ध्यान से, मेरी बात सुनो ध्यान से, मेरी बात सुनो ध्यान से। अब इसका एन फैक्टर निकालना सिखा रहा हूं मैं आपको, इसका एन फैक्टर निकालना सिखा रहा हूं अभी। देखो, देखो ध्यान से देखो, ये है रिडक्शन, इसका मैं एन फैक्टर मान लेता हूं एन वन और इसका एन फैक्टर मैं मान लेता हूं एन टू। क्या आप लोग मुझे चैट सेक्शन में एन वन और एन टू मुझे बता सकते हैं? क्या मुझे चैट सेक्शन पे आप लोग एन वन और एन टू बता सकते हो? ब्रेक देते हैं ना, ब्रेक देते हैं, अभी देते हैं, ब्रेक देते हैं। मुझे बस यार चैट सेक्शन में एन वन और एन टू बता दीजिए, एन वन और एन टू बता दीजिए चैट सेक्शन में, फटाफट से बता दो। <clears throat> मुझे फटाफट से एन वन और एन टू क्या रहेंगे ये बता दो, है ना। अगर ये बता दिया ना तो मजा आ जाएगा, मजा आ जाएगा। <clears throat> अभी अभी मैंने सिखाया है आपको, है ना, इसलिए पूछ रहा हूं क्योंकि सिखाया है मैंने आपको। देखो कैसे होगा, कैसे होगा। देखो एन वन को देखो आप पहले, एन वन को देखो, जीरो से जा रहे हो माइनस वन, जीरो से जा रहे हो माइनस वन, कितने का चेंज है? एक का चेंज है। इनटू नंबर ऑफ एटम्स नहीं भूलना, कुछ बच्चे नंबर ऑफ एटम्स भूल गए हैं, कुछ बच्चे नंबर ऑफ एटम्स भूल गए हैं। नंबर ऑफ एटम से मल्टीप्लाई तो करो, कितने हैं नंबर ऑफ एटम? दो हैं, तो one into two, N one कितना आ गया? टू आ गया।
ठीक है, ऑक्सीडेशन में देखो जीरो से कहां जा रहे हो, प्लस फाइव जा रहे हो, कितने का चेंज है, पांच का चेंज है। इनटू नंबर ऑफ एटम्स कितने हैं, दो हैं। नंबर ऑफ एटम्स कितने हैं, दो हैं, तो फाइव इंटू टू, ये क्या आ गया, टेन आ गया। ये क्या आ गया, टेन आ गया। तो अगर आपसे टोटल एन फैक्टर पूछ रहा है, ओवरऑल एन फैक्टर, अगर आपसे ओवरऑल एन फैक्टर पूछ रहा है तो उसका फॉर्मूला होता है N one into N two upon N one plus N two. तो ये कितना हो जाएगा, two into ten upon two plus ten, क्या हो गया, ट्वेंटी बाय ट्वेल्व, बोले तो फाइव बाय थ्री। लेकिन ये जो फॉर्मूला है, फॉर्मूला है ये सिर्फ और सिर्फ किसके लिए वैलिड है, valid only for disproportionation. Disproportionation, जो डिस्प्रपोर्शनेशन रिएक्शन रहेगी सिर्फ और सिर्फ उसी के लिए ये फॉर्मूला, उसी के लिए ही ये फॉर्मूला। बताओ आया समझ में, आया समझ में? ये तो याद, याद हो गया ना यार, हैं? याद हो गया ना, N one into N two upon N one plus N two, N one into N two upon N one plus N two. Clear है? थम्स अप दो चैट सेक्शन में, थम्स अप दो भैया चैट सेक्शन में। आई होप ये चीज क्लियर हो गई होगी। नहीं, नहीं, ये रिएक्शन याद नहीं रखो, रिएक्शन याद नहीं रखो। बेसिकली ये रिएक्शन पी ब्लॉक में आती है, तब की तब देखेंगे, है ना। अभी तो आपको रिएक्शन दे रखी होगी, अभी आपको रिएक्शन दे रखी होगी। याशी, आ, कुछ मॉलिक्यूल्स ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होते हैं, कुछ मॉलिक्यूल्स रिड्यूसिंग एजेंट होते हैं, बिल्कुल सही बोल रहे हैं आप, ठीक है। एन वन और एन टू क्या है, एन फैक्टर्स हैं ऑक्सीडेशन और रिडक्शन के रिएक्शंस के। Clear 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 clear, ठीक है, सही है, ऑल राइट, आगे बढ़े। ये रिएक्शन बाद में आ जाएगा यार पी ब्लॉक में, तब याद कर लेना, अभी अभी जरूरत नहीं है याद करने की, ठीक है। जेकेडी धमाका जी, ऑल राइट <laughs> चलो ऑल राइट, चलिए ना, फॉर्मूला कैसे आया उसे छोड़ो यार, हम लोग तो हम लोग क्वेश्चंस पे ज्यादा फोकस दे रहे हैं। चलो चलो, ब्रेक चाहिए क्या? अरे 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 भाई साहब, ढोल नगाड़े कैसे रोकें हम अपने आप को, हैं, कैसे रोकें? <clears throat> ब्रेक चाहिए, चलो दो मिनट का ब्रेक दे देते हैं, दो मिनट का ब्रेक है ना, मैं भी थोड़ी सी सांस ले लूं यार, है ना, दो मिनट का ब्रेक। अब क्या करें यार, समय कम है तो छोटे छोटे ही ब्रेक देने पड़ेंगे, है ना, दो मिनट का ब्रेक दे देते हैं आपको। चलो करो आपस में बातें, खैर चैट सेक्शन में तो आपस में ही बातें करते रहते हो, हैं हैं, चलो भैया और बताओ यार क्या चल रहा है जीवन में, हैं? नहीं यार मैं पुणे में नहीं हूँ, मैं जयपुर में हूँ आजकल। पुणे में थे पहले थे। <clears throat> PYQ भी आएंगे ना, PYQ भी आएंगे। बस अब थोड़ा सा टाइट्रेशन देखेंगे अभी हम, और फिर थोड़ा बहुत जो आपका गैल्वेनिक सेल होता है वो करेंगे। गाना गाएंगे, बिल्कुल गाना भी गाएंगे, अभी डांस भी करेंगे, सारी चीज़ें करेंगे। पढ़ाई के अलावा सब करेंगे, है ना, पढ़ाई के अलावा हम सब करेंगे, हैं। <laughs> आवाज़ आ रही है कि यार आप लोगों को इस बैंड बाजेगी? लाइक कर दो यार तब तक, अगर लाइक नहीं कराए वीडियो तो। आपको आ रही है कि यार इस गाने बजाने की आवाज़? अगर क्या करें यार, हैं, कॉलोनी में बज रहे हैं तो अब उसको मना तो नहीं कर सकते, उस बेचारे की तो शादी है यार, हैं। हम तो फिर भी चलो हमारा सेशन तो रोज ही हो रहा है, उस, उसकी शादी तो होपफुली साल में, मतलब साल में क्या, जीवन में एक ही बार होएगी होपफुली, नहीं? <laughs> है ना? हाँ जी ठीक है। Notes आपको टेलीग्राम चैनल पे मिलेंगे और इंस्टाग्राम पे हो तो मेरे को वहाँ पे भी फॉलो कर लेना, ठीक है। चलो हम्म चलो <clears throat> है ना, चलो यार पढ़ते हैं ना, टाइट्रेशन स्टार्ट करते हैं। कहाँ गया हमारा टाइट्रेशन? अच्छा चलो इक्विवेलेंट वेट के बारे में पहले पढ़ लेते हैं, है ना। इक्विवेलेंट वेट, हम लोग एन फैक्टर पढ़ रहे हैं इतनी देर से, फटाफट इक्विवेलेंट वेट के बारे में पढ़ लेते हैं। इक्विवेलेंट वेट के बारे में हम लोग पढ़ लेते हैं, इक्विवेलेंट वेट के बारे में पढ़ लेते हैं, ठीक है। चलिए चलो आ जाओ, आ जाओ, वापस आ जाओ। इक्विवेलेंट वेट के बारे में पढ़ लेते हैं और फिर यार कुछ क्वेश्चंस हैं वो भी कर लेते हैं हम लोगों ने। यार देखो यहाँ पे देखो, अब ध्यान लगाओ, आ जाओ, आ जाओ, है ना, वापस आ जाओ, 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 है ना, वापस आ जाओ। चलो इक्विवेलेंट वेट के बारे में पढ़ते हैं, बिल्कुल। चलो देखो इक्विवेलेंट वेट क्या होता है, कैसे निकालते हैं, मैंने आपको फॉर्मूला बताया था, मैंने आपको फॉर्मूला बताया था, क्या बताया था? Molar mass upon N factor. क्या होता है? Molar mass upon N factor आपका, एन फैक्टर आपका इक्विवेलेंट वेट होता है। मोलर मास हमें निकालना आता है, एन फैक्टर अभी अभी हमने सीख लिया, अभी अभी हमने सीख लिया, करेक्ट। जैसे देखो, जैसे देखो आपका सपोज करो आपसे पूछ रहा है इक्विवेलेंट वेट, जैसे ई से लिखूंगा मैं, है ना, जैसे मैं ई से लिखूंगा इक्विवेलेंट वेट H2SO4 का, जरा यार फटाफट से मेरे को चैट सेक्शन में बता दो इक्विवेलेंट वेट H2SO4 का कितना होगा, इक्विवेलेंट वेट H2SO4 का कितना होगा, जल्दी से चैट सेक्शन में बता दो। कैसे निकालोगे? मोलर मास कितना होता है? 98 होता है। एन फैक्टर मुझे पता है H2SO4 का एसिड है, जितने H plus देगा, कितने देगा, दो देगा, तो दो हो गया।
कितने देगा? दो देगा। करेक्ट है, करेक्ट है। अब जैसे इक्विवेलेंट वेट हम बात करें, बात करें एच एन ओ थ्री की, एच एन ओ थ्री की मोलर मास, मोलर मास तो हमें आता है, मोलर मास तो हमें यार निकालना आता है, निकाल लो यार कितना, देखो ये कितना होगा 48, 14, कितना हो गया 62 और प्लस 1 63, है ना, तो ये कितना हो गया 63। एन फैक्टर कितना है, एक एच प्लस दे सकता है अपॉन 1। तो बेसिकली सारी जो गाड़ी अटकी हुई थी वो कहां पे अटकी हुई थी, एन फैक्टर पे। एन फैक्टर पे तभी हमने इतना फोकस करा है, क्योंकि इक्विवेलेंट वेट तो क्या है यार, molar mass upon N factor, N factor आ गया तो इक्विवेलेंट वेट भी आ गया, इक्विवेलेंट वेट भी आ गया। अब एक खास बात होती है इक्विवेलेंट वेट की, और आगे क्वेश्चंस में मैं इसे दिखाने भी वाला हूं, यहां पे इसको नोट भी डाल लो चाहो तो, नोट भी डाल लो कि अगर कोई बोले कि यार इक्विवेलेंट वेट एच टू ओ का है ना, देखो एक आपको एक बढ़िया सी एक चीज बताते हैं, देखो यहां पे ये चीज आप ध्यान रखो, ये जो मैं बादल बना रहा हूं यहां पे, ये चीज आप ध्यान रखो। क्या चीज, इक्विवेलेंट वेट हाइड्रोजन का कितना होता है, 1 होता है। इक्विवेलेंट वेट ऑक्सीजन का कितना होता है, 8 होता है, और इक्विवेलेंट वेट क्लोरीन का कितना होता है, 35.5। ठीक है, अब अगर आपसे पूछ रहा है इक्विवेलेंट वेट एच टू ओ का, क्या पूछ रहा है, इक्विवेलेंट वेट पूछ रहा है एच टू ओ का, तो इसको आपको तोड़ना आना चाहिए। This is very important, this is very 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 important. तो इक्विवेलेंट वेट एच टू ओ का मैं कैसे लिख सकता हूं, एच टू ओ किस किस से बना है, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से बना है, तो मैं क्या लिख सकता हूं यहां पे, equivalent weight hydrogen plus equivalent weight oxygen, ऐसे तोड़ सकते हो आप। जिस भी एलिमेंट से बना हुआ है वो आप उसको इंडिविजुअली ऐसे तोड़ सकते हो। तब इक्विवेलेंट वेट हाइड्रोजन का कितना है, 1 है, ऑक्सीजन का कितना है, 8 है, तो इक्विवेलेंट वेट पानी का कितना हो गया, 9 हो गया। ऐसे इंडिविजुअली तोड़ सकते हो, बिल्कुल तोड़ सकते हो, बहुत जबरदस्त चीज है ये। जैसे देखो इक्विवेलेंट वेट NaCl का, तो इसको मैं कैसे तोड़ सकता हूं, इसको मैं कैसे तोड़ सकता हूं, इक्विवेलेंट वेट सोडियम का प्लस इक्विवेलेंट वेट क्लोरीन का। क्लोरीन का मुझे इक्विवेलेंट वेट पता है कितना, 35.5। सोडियम का निकाल सकते हो क्या, सोडियम का इक्विवेलेंट वेट निकाल सकते हो क्या, बिल्कुल निकाल सकते हो। कैसे, molar mass upon N factor. Molar mass sodium का कितना होएगा, 23, एन फैक्टर कितना होएगा, वैलेंसी, वैलेंसी कितनी होती है, 1 होती है सोडियम की, 1 होती है, तो NaCl का आ गया 23 प्लस 35.5। क्लियर हुआ है, नहीं नहीं नहीं, यही तो मजे की बात है। यहाँ पे आप दो हाइड्रोजन नहीं लोगे, जैसे यहाँ पे दो हाइड्रोजन थे पानी के, तो दो हाइड्रोजन नहीं लेना है हमको, इंडिविजुअली बस E H plus E O कर देना है, E H plus E O कर देना है आपको। कितने नंबर ऑफ एटम्स हैं उससे कुछ फर्क नहीं पड़ता है इक्विवेलेंट में, इससे कुछ भी फर्क नहीं पड़ता है इक्विवेलेंट में। क्लियर हुई है ये चीज, क्लियर हुई है? ठीक है, जैसे देखो, जैसे देखो आपको क्वेश्चन करवाता हूं, जैसे ये क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन है, ये करो यार एक बार आप अटेम्प्ट, फिर मैं करूंगा, फिर मैं करूंगा, फिर मैं करूंगा, है ना। हाँ जी, इक्विवेलेंट में आपका फर्क नहीं पड़ता है कि कितने नंबर ऑफ एटम्स है। एक बार करो ये वाला क्वेश्चन करो, उसके बाद मैं आपको बताता हूं। ठीक है, एक बार करिए, <clears throat> करिए। हाँ जी बिल्कुल, स्टोइकियोमेट्री पे डिपेंड नहीं करता है इक्विवेलेंट, बिल्कुल सही बोल रहे हैं। ये बच्चा जो गेमिंग वर्ल्ड जो आप पूछ रहे हैं, ये बेसिकली एक तरीके से ट्रिक है आपकी इक्विवेलेंट वेट को बहुत सिंप्लीफाई करने की। <clears throat> देखो अब इसे करो, इससे इसे आएगा आपको, इसे आएगा आपको। देखो if equivalent weight of metal is 12, मतलब इक्विवेलेंट वेट मेटल का क्या दे रखा है आपको, 12 दे रखा है। बहुत ध्यान से सुनना है। Find equivalent weight of its oxide, nitrate and sulphate. ठीक है, आपको उसकी ऑक्साइड, नाइट्रेट और सल्फेट का इक्विवेलेंट वेट बताना है। ठीक है, तो देखो मैं क्या लिख सकता हूं, इक्विवेलेंट वेट मेटल ऑक्साइड का, ठीक है, it is equal to equivalent weight of metal plus equivalent weight of oxygen. ऐसे मैं तोड़ सकता हूं ना यार मेरे शेरों, ये बताओ, ऐसे मैं तोड़ सकता हूं, बड़े प्यार से तोड़ सकता हूं, बिल्कुल तोड़ सकता हूं। इक्विवेलेंट वेट मेटल का मुझे दे रखा है क्वेश्चन में, कितना दे रखा है, 12। ऑक्सीजन का मुझे पता है कितना होता है, 8, तो मेटल ऑक्साइड का कितना आ गया, 20 आ गया, 20 आ गया। आ रही है बात समझ में, है ना, आया बात समझ में। अब जैसे देखो उसके नाइट्रेट का निकालना है, मेटल के नाइट्रेट का, देखो अब कितना आसान हो जाएंगी चीज। Equivalent mate, equivalent weight metal nitrate का क्या हो जाएगा, equivalent weight metal plus equivalent weight nitrate, यही तो होगा, यही तो होगा। नाइट्रेट बोले तो यहां पे चाहो तो ये स्पेलिंग नहीं लिख के आप इसका फॉर्मूला भी लिख सकते हो। नाइट्रेट का क्या फॉर्मूला होता है, नाइट्रेट का क्या फॉर्मूला होता है, NO3 माइनस होता है। मेटल का कितना है इक्विवेलेंट वेट, 12। अच्छा जरा इक्विवेलेंट वेट नाइट्रेट का आप निकाल सकते हो, जरा बताना मेरे को चैट सेक्शन में।
नाइट्रेट का इक्विवेलेंट वेट आप निकाल सकते हो क्या? निकाल सकते हो ना, molar mass upon N factor. तो NO3 माइनस है, मोलर मास निकालो कितना आएगा, 62 आएगा। एन फैक्टर कितना है, चार्ज है ना यार, जितना चार्ज है उतना एन फैक्टर, तो अपॉन वन, तो कितना आ गया ये 74 आ गया, 74 आ गया। अब मेरे को जल्दी से चैट सेक्शन में इक्विवेलेंट वेट मेटल सल्फेट का निकाल के दिखा दो, जल्दी से चैट सेक्शन में निकाल के दिखा दो। अब आप लोग कर लोगे, अब आप लोग बिल्कुल कर लोगे। करो एक बार, करो <clears throat> करो एक बार इसे, इक्विवेलेंट वेट मेटल सल्फेट का निकालो, तोड़ दो उसे, metal equivalent weight of metal plus equivalent weight of sulphate. देखो इक्विवेलेंट वेट किसका, मेटल का प्लस इक्विवेलेंट वेट सल्फेट का। सल्फेट होता है SO4 two minus, SO4 two minus. Metal का कितना होता है, क्वेश्चन में दे रखा है 12। सल्फेट का कैसे निकालोगे मेरे शेरो, molar mass upon N factor. Molar mass sulphate का आएगा 96, एन फैक्टर कितना है, जो चार्ज है 2, जो चार्ज है 2। अब कर लेना इसको सॉल्व, अब कर लेना इसको सॉल्व। सही है, आया समझ में? थम्स अप दो चैट सेक्शन में। आया समझ में? क्लियर हुई ये चीजें? <clears throat> क्लियर हुआ है? ठीक है, ठीक है, क्लियर हो गया है ये चीज, बहुत सही। हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, इसको सॉल्व कर लेना यार, इसको सॉल्व कर लेना। अब जरा ये वाला क्वेश्चन करो, डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चन कर रहे हैं हम, है ना, डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चन कर रहे हैं। ये वाला क्वेश्चन करो जरा, ये वाला क्वेश्चन करो। अरे अरे क्या बात है, हैं? चलो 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 चलो, बहुत सही बहुत सही। अब ये वाला क्वेश्चन करो। हाँ जी, सब पे एप्लीकेबल है याशी, सब पे एप्लीकेबल है। देखो बोल रहा है atomic weight of a metal is 27 and equivalent weight is 9, find formula of its chloride. हमने अभी अभी सीखा equivalent weight equals to molar mass upon N factor. Equivalent weight कितना दे रखा है, 9। मोलर मास, मोलर मास मतलब एटम के लिए क्या हो जाएगा, उसका एटॉमिक वेट, उसका एटॉमिक वेट कितना होगा, 27 दे रखा है क्वेश्चन में, अपॉन एन फैक्टर। तो एन फैक्टर कितना आ रहा है, 3 आ रहा है। एन फैक्टर कितना आ रहा है, 3 आ रहा है। तो ये क्या है, इसकी वैलेंसी ही तो है किसी भी एलिमेंट का, है ना। जो एन फैक्टर है वो उसकी क्या बताता है, वैलेंसी बताता है। क्या बताता है, वैलेंसी बताता है, करेक्ट। अब देखो बोल रहा है फॉर्मूला ऑफ इट्स क्लोराइड, तो अगर मेटल की वैलेंसी 3 है तो मेटल कैसे एग्जिस्ट करेगा, एम प्लस थ्री में तीनों इलेक्ट्रॉन लूज कर देगा। क्लोरीन कैसे एग्जिस्ट करता है, माइनस वन में। अब क्या करो, क्रॉस मल्टीप्लाई। फॉर्मूला कैसे बनता है, क्रॉस मल्टीप्लाई से, तो M C L three answer आ गया। बोलो हलवा है, है ना, हलवा है ना, आसान है, बिल्कुल आसान है। मेटल तो यार एलिमेंट लूज, इलेक्ट्रॉन लूज करेगा ना, तो मेटल प्लस थ्री में जाएगा, क्लोरीन आपका माइनस वन, क्रॉस मल्टीप्लाई बचपन में पढ़ा था फॉर्मूला बनाने के लिए, आपका आंसर आ चुका है इतना। क्लियर, समझ में आ गया है तो लाइक कर देना वीडियो को, थम्स अप दे देना चैट सेक्शन में, ठीक है। सही है, सही है, बिल्कुल सही है, है ना। अब आ जाओ नॉर्मेलिटी पे, अब आ जाओ नॉर्मेलिटी पे, नॉर्मेलिटी पे ये कॉन्सेंट्रेशन टर्म है आपकी, ये कॉन्सेंट्रेशन टर्म है, एन से इसे हम रिप्रेजेंट करते हैं, एन से इसे हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। देखो नॉर्मेलिटी का पहले तो फॉर्मूला देखो, नॉर्मेलिटी का पहले तो फॉर्मूला देखिए, फॉर्मूला होता है नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट्स, है ना, अभी ग्राम इक्विवेलेंट क्या होता है बात कर रहे हैं, number of gram equivalent upon volume of solution in litre, in litre. और अगर आप एमएल में लेते हो वॉल्यूम, देखो number of gram equivalent upon, अगर वॉल्यूम आप एमएल में लेते हो, volume of solution in ML लिया है तो आप हजार से मल्टीप्लाई करोगे। करेक्ट है, करेक्ट है, सही है, बिल्कुल। अब सीधा सीधा ये देखो कि ग्राम इक्विवेलेंट क्या होते हैं, ग्राम इक्विवेलेंट कैसे निकालते हैं, क्योंकि ये नया टर्म आ रहा है अब आपके लिए, ये नया टर्म आ रहा है। नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट कैसे निकालते हो, नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट कैसे निकालते हो, ऐसे निकालते हो, गिवन वेट, आपको क्वेश्चन में वेट दे रखा होगा, upon equivalent weight, upon equivalent weight. Equivalent weight अब ये भी हम सीख के आए हैं, इक्विवेलेंट वेट अब ये भी हम सीख के आए हैं। कैसे निकालते हैं, कैसे निकालते हैं, molar mass upon N factor. तो ध्यान से देखोगे ना, अगर समझोगे तो ये एन फैक्टर है सबसे बड़ा खिलाड़ी, एन फैक्टर है सबसे बड़ा खिलाड़ी। क्यों? अगर आपको एन फैक्टर आता है तो आपको इक्विवेलेंट वेट निकालना आता है, बिल्कुल आता है। इक्विवेलेंट वेट निकालना आता है तो आपको ग्राम इक्विवेलेंट निकालने आते हैं, ग्राम इक्विवेलेंट निकालना आता है तो आपको नॉर्मेलिटी आती है। तो सारा का सारा खेल कहां बसा हुआ है, एन फैक्टर पे। इस, इस, अ, जो चैप्टर के, इस चैप्टर के आपके दो हीरो हैं, कौन? एक है ऑक्सीडेशन नंबर, दूसरा है एन फैक्टर। ये दो आ गए ना तो भैया चैप्टर अपने हाथ में है, चैप्टर अपने हाथ में है, फिर, फिर कोई नहीं हिला सकता हमें, फिर कोई भी नहीं हिला सकता, है ना। ये दो कौन है? खिलाड़ी हैं। ये दो कौन है? खिलाड़ी हैं, ठीक है। अब मैं आपको कुछ फॉर्मूला लिख देता हूं यहां पे, अब मैं आपको कुछ कुछ यहाँ पे फॉर्मूलेज लिख देता हूं। जैसे देखो, जैसे देखो, देखो एक रिलेशन होता है जो यार अगर आप लोगों ने कल का प्रैक्टिस सेशन अटेंड किया होगा तो मैंने वहां पे ये रिलेशन बताया भी था, मैं वापस ये यहाँ पे अभी आपको रिलेशन बता देता हूं, ठीक है। रिलेशन क्या है? बेसिकली नॉर्मेलिटी और मोलैरिटी में रिलेशन देख रहे हैं, नॉर्मेलिटी और मोलैरिटी में रिलेशन देख रहे हैं। क्या रिलेशन होता है? Normality equals to molarity into N factor. ये एक रिलेशन है, ये एक रिलेशन है, ठीक है, ये एक रिलेशन है। दूसरा रिलेशन होता है number of gram equivalent, number of gram equivalent is equals to moles into N factor. ये दो आपके रिलेशन है। तो देखो यहां पे भी एन फैक्टर काम आ रहा है, यहां पे भी एन फैक्टर काम आ रहा है, यहां पे भी एक, यहां पे भी एन फैक्टर काम आ रहा है। क्लियर है? आई है बात समझ में? आई है बात समझ में, है ना? अगर मैं आपसे पूछूं कि आपको, अगर आपसे मैं पूछूं आपको ग्राम इक्विवेलेंट निकालने हैं, ग्राम इक्विवेलेंट निकालने हैं तो कितने फॉर्मूले हैं आपके पास? ग्राम इक्विवेलेंट निकालने हैं तो कितने फॉर्मूले हैं आपके पास? तीन फॉर्मूले हैं हमारे पास ग्राम इक्विवेलेंट निकालने के। कौन कौन से? एक तो यही है, देखो, एक तो ये रहा given weight upon equivalent weight, given weight upon equivalent weight. दूसरा तरीका क्या है ग्राम इक्विवेलेंट निकालने का? देखो अगर मुझे नॉर्मेलिटी पता है, अगर मुझे वॉल्यूम पता है लीटर में, मैं दोनों को मल्टीप्लाई कर दूं तो क्या मेरे पास ग्राम इक्विवेलेंट आ जाएंगे? क्या मेरे पास ग्राम इक्विवेलेंट आ जाएंगे? बिल्कुल आ जाएंगे। दूसरा तरीका क्या है? Normality into volume in litre. तीसरा तरीका क्या है ग्राम इक्विवेलेंट निकालने का? Moles into N factor, moles into N factor. क्या जितना भी स्लाइड पे लिखा हुआ है ये चीज आपको क्लियर हो गई है? ये चीज आपको क्लियर हो गई है तो थम्स अप दे दो। अब कुछ क्वेश्चंस की तरफ बढ़ रहे हैं। मानविता यूट्यूब पे ही होते हैं यार, आज भी हम लोग सात बजे प्रैक्टिस सेशन में मिलेंगे रेडॉक्स के, ठीक है। <clears throat> ठीक है, तो आप उसे अटेंड कर सकते हैं। ऑलराइट, चलो चलो अब मैं आपको, अब मैं आपको आ, कुछ कुछ यार क्वेश्चंस करवा देता हूँ, कुछ कुछ क्वेश्चंस करवा देता हूँ इसके बेसिस पे जितना भी अभी हमने जो नॉर्मेलिटी के बारे में पढ़ा है, इक्विवेलेंट वेट के बारे में पढ़ा है। चलो आ जाओ, <clears throat> चलो ये क्वेश्चन करो, क्वेश्चन करो ये, फिर हम लोग टाइट्रेशन की तरफ मूव करेंगे, फिर हम लोग टाइट्रेशन की तरफ मूव करेंगे।
<clears throat> चलिए चलो, यस त्रिभुवन इसे देखते हैं ना, उसे, उसे कुछ करते हैं। चलिए करिए। Calculate normality of 4.9 gram of H two S O four in 250 M L of solution. देखो इसमें क्या करो, इसमें सबसे बेस्ट तरीका पता है क्या है, आप लोग मोलैरिटी निकाल दो, आप लोग मोलैरिटी निकाल दो। मोलैरिटी तो हमें पता है ना यार क्या होती है, नंबर ऑफ मोल्स सॉल्यूट के, कल पढ़ी थी हमने, अपॉन वॉल्यूम सॉल्यूशन का। अगर एम एल में है, अगर एम एल में है तो आप इसे 1000 से मल्टीप्लाई कर देना, correct. Number of moles H two S O four के कैसे निकालोगे, given mass upon molar mass, ठीक है। तो सिंपली मोलैरिटी कितनी आ रही है, 4.9 अपॉन 98, ये मोल्स, वॉल्यूम कितनी है 250 एम एल में है तो 1000 से मल्टीप्लाई कर दो, करेक्ट। अभी अभी सीख के आए हैं कि नॉर्मेलिटी निकालनी है अगर, तो it is molarity into N factor. तो सिंपली जो आपकी नॉर्मेलिटी थी वो क्या हो जाएगी, molarity into N factor. H two S O four का एन फैक्टर कितना चल रहा है मार्केट में, 2 चल रहा है, तो नॉर्मेलिटी कितनी आ गई, 4.9 into thousand upon 98 into two fifty into two, correct. ये आ गई आपकी नॉर्मेलिटी। बताओ सही है क्या, बताओ सही है क्या, है ना, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। मोलैरिटी मेरे को आती है, मैं उससे कंफर्टेबल हूं, मैंने मोलैरिटी निकाल दी, उसके बाद एन फैक्टर से मल्टीप्लाई करके खत्म हो गया आपका आंसर, आपका आ गया answer. Clear, all good, all good. Solving कर लेना यार, सॉल्विंग आप लोगों के ऊपर छोड़ रखी है, सॉल्विंग आप लोगों के ऊपर छोड़ रखी है, ठीक है, ठीक है। चलो चलो भैया और क्वेश्चन देखो, अब इस पे आ जाओ, फिर लॉ ऑफ केमिकल इक्विवेलेंस समझते हैं, उसके बाद इसके क्वेश्चन समझते हैं, इसके क्वेश्चन करते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट, कौन है ये, बहुत इंपॉर्टेंट है, this is very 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 important, बहुत इंपॉर्टेंट है ये चीज, बहुत इंपॉर्टेंट है ये चीज, ठीक है। पढ़े पढ़े। सपोज करो आपकी कोई सी भी रिएक्शन है, A plus B reacts to form C plus D, कोई सी भी रिएक्शन है ये आपकी, है ना। एंड सपोज करो this reaction is unbalanced, this reaction is unbalanced, ये रिएक्शन आपकी बैलेंस नहीं है, ये रिएक्शन आपने बैलेंस नहीं करी है। तो लॉ ऑफ केमिकल इक्विवेलेंस क्या बोलता है, लॉ ऑफ केमिकल इक्विवेलेंस बोलता है कि gram equivalent of A is equal to Gram equivalent of B is equal to gram equivalent of C is equal to gram equivalent of D. मतलब यार जितने भी रिएक्टेंट्स होंगे, जितने भी प्रोडक्ट्स होंगे, है ना, सबके ग्राम इक्विवेलेंट एक, आ, रिएक्शन में क्या होते हैं, बराबर होते हैं। क्या होते हैं, बराबर होते हैं। इररिस्पेक्टिव रिएक्शन बैलेंस है या नहीं है, बिल्कुल अनबैलेंस में करो इसे यार, अनबैलेंस में करो, कोई दिक्कत नहीं है। आपके पास हजार रिएक्टेंट है, आपके पास हजार प्रोडक्ट हो, हजार रिएक्टेंट है, हजार प्रोडक्ट है, सबके ग्राम इक्विवेलेंट क्या होंगे, बराबर होंगे। सबके ग्राम इक्विवेलेंट क्या होंगे, बराबर होंगे। ये क्या होता है, law of chemical equivalence, law of chemical equivalence, ठीक है। सबके ग्राम इक्विवेलेंट क्या होंगे, बराबर होंगे। ग्राम इक्विवेलेंट निकालने का तरीका पता है, देखो ये जो ब्लू डब्बा है, ग्राम इक्विवेलेंट हम इन तीन तरीके से निकाल सकते हैं, ठीक है। अब देखो क्वेश्चंस इस पे, अब आ जाओ क्वेश्चंस, अब ये करो क्वेश्चन, अब आएगा मजा, अब आएगा मजा। करो ये क्वेश्चन, करो करो, करिए इसे, करिए इसे, करो इसे, इसे क्वेश्चंस करिए, क्वेश्चन करिए। क्या बोल रहा है, 2 gram of a base whose equivalent weight is 40 reacts with 3 gram of an acid. Find equivalent weight of acid. Find equivalent weight of acid. कैसे निकालोगे, कैसे निकालोगे, कैसे निकालोगे? देखो ना यार, आपका, आपका एक बेस है और एक एसिड है, ये रिएक्ट कर रहा है, एसिड और बेस रिएक्ट करके क्या बनाते हैं, सॉल्ट और पानी बनाते हैं। उससे खैर कुछ फर्क नहीं पड़ता है, उससे खैर कुछ फर्क नहीं पड़ता है, हमको तो बस, हमको तो लॉ ऑफ केमिकल इक्विवेलेंस लगाना है। क्या मैं, क्या मैं ये बोल सकता हूं gram equivalent of base is equal to gram equivalent of acid? क्या मैं ये चीज बोल सकता हूं क्या लॉ ऑफ केमिकल इक्विवेलेंस के हिसाब से? बिल्कुल बोल सकता हूं, क्योंकि क्या है, सबके सब, आ, के ग्राम इक्विवेलेंट्स तो क्या होते हैं, बराबर होते हैं। सबके सबके ग्राम इक्विवेलेंट तो क्या होते हैं, बराबर होते हैं। लॉ ऑफ केमिकल इक्विवेलेंस से मैं ये बोल सकता हूं। अब ग्राम इक्विवेलेंट मेरे को निकालना है बेस का, तो देखो मास दे रखा है 2, ग्राम इक्विवेलेंट का क्या फॉर्मूला था, गिवन वेट क्वेश्चन में दे रखा होगा अपॉन इक्विवेलेंट वेट। तो गिवन वेट बेस का दे रखा है 2, इक्विवेलेंट वेट दे रखा है 40, एसिड का गिवन वेट दे रखा है 3, इक्विवेलेंट वेट पूछा है, तो निकाल लो यार। तो इक्विवेलेंट वेट एसिड का कितना आ गया, कितना आ गया, कितना आ गया, 60 आ गया। कितना आ गया, 60 आ गया। करेक्ट है, सही है, <clears throat> सही है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करो, ये वाला करो, ये वाला करो, ये वाला करिए, चलिए ये करिए, चलो ये करो। आपका 0.126 gram of an acid required 20 ml of 0.1 normal NaOH to neutralize. Find equivalent weight of an acid. देखो अगेन एसिड और बेस रिएक्ट कर रहे हैं, बेस कोई सा भी हो यार, चलो इसमें NaOH है तो NaOH लिख दो, ठीक है। क्या बनाएँगे? Salt and water. क्या मैं ये बोल सकता हूं ग्राम इक्विवेलेंट ऑफ एसिड ये बराबर होगा ग्राम इक्विवेलेंट ऑफ NaOH के, सही है। देखो 0.126 ग्राम दे रखा है एसिड का, 0.126 upon upon equivalent weight, equivalent weight acid कैसे लिख दो ना यार, यही तो पूछा है हमसे, यही पूछा है। अच्छा इक्विवेलेंट, इक्विवेलेंट आप, इक्विवेलेंट आप एसिड, सॉरी इक्विवेलेंट आप NaOH के कैसे निकालोगे, इक्विवेलेंट आप NaOH के कैसे निकालोगे? एक और तरीका था इक्विवेलेंट निकालने का, ग्राम इक्विवेलेंट निकालने के तीन फॉर्मूले थे। क्या था? Normality into volume in litre. Normality दे रखी है 0.1, इसको लीटर में कन्वर्ट करना पड़ेगा, जो बच्चा नहीं करेगा उसका गलत हो जाएगा सवाल, उसका गलत हो जाएगा सवाल। तो इक्विवेलेंट वेट एसिड का कितना आ रहा है, ये आ जाएगा 126 अपॉन 2 विच इज व्हाट 63। बोलो सही है, थम्स अप दे दो, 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 थम्स अप दे दीजिए। करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन करें, नेक्स्ट क्वेश्चन करें। चलो नेक्स्ट टाइट्रेशन कर लेते हैं ना पहले, चलो टाइट्रेशन कर लेते हैं, फिर टाइट्रेशन में मैं आपको क्वेश्चन करवा दूँगा, टाइट्रेशन में हम क्वेश्चन करवा दूँगा। भैया टाइट्रेशन इतना यार, जब मैं, अ, केमिस्ट्री लैब जाता था ना, मेरे से तो भैया टाइट्रेशन कभी नहीं होती थी, है ना, टाइट्रेशन कभी नहीं होती थी। वो पिपेट होती है, पिपेट होती है, उससे क्या करते हैं, सक करना पड़ता है उसे, है ना, उसे सक करना पड़ता है। एक ध्यान होगी आपको टाइट्रेशन कैसे करते हैं, जो सक करते हैं आपका रिम होती है एक, टाइट्रेशन में रिंग होती है, वहाँ तक हमें रोकना पड़ता है। पर मेरे शेरो चैट सेक्शन में ये बताओ, क्या वो उधर रुकती है? नहीं रुकती है ना, कभी ऊपर चले जाएगी, कभी नीचे चले जाएगी। अगर मान लो वो ऊपर चले गई तो फिर क्या करते हो, फिर क्या करते हो, हैं, फिर ऐसे धीरे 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 छोड़ने की कोशिश करते हो ताकि यार उस रिम पे आ जाए। अब जैसे ही वो रिम पे आने वाली होती है, हैं, तो फिर वो नीचे चले जाती है, फिर उसे वापस सक करना पड़ता है, फिर वापस लेना पड़ता है, है ना। तो भैया इतना डिफिकल्ट प्रोसेस होता था, इतना डिफिकल्ट प्रोसेस होता था। अरे भैया किसी का तो फेवरेट है यहाँ पे प्रैक्टिकल, ना ना मेरे से तो इतना, मेरे से तो होता ही नहीं था ये। मैंने तो एक अपना दोस्त पकड़ लिया था, है ना, एक मैंने अपना दोस्त पकड़ लिया था, उसको बोलता था कि भैया तू ही करने वाला है हमारा टाइट्रेशन, है ना, तू ही करने वाला है ना, उसी से ही करवाते थे हम तो। हाँ <laughs> चलो आ जाओ टाइट्रेशन में, है ना, बहुत तकलीफ है ये जीवन में दुख खत्म काहे नहीं होते हैं, हैं? ये जीवन में दुख खत्म काहे नहीं होते हैं। चलो आ जाओ टाइट्रेशन आ जाओ। हाँ जी बिल्कुल, है ना, हम्म, कुछ ऐसे ऐसे टेस्ट कर रखे हैं, क्या बात है, हैं? चलो देखो टाइट्रेशन होता क्या है, टाइट्रेशन होता क्या है, process of determination of unknown concentration with the help of known concentration is known as titration, is known as titration, is known as titration. जैसे देखो क्या होता है, जैसे देखो क्या होता है, ये आप लोग बीकर लेते हो, ध्यान से सुनना, ये आपने बीकर लिया, ये आपने ब्यूरेट में कोई सॉल्यूशन ले लिया, ऐसे ही करते हो ना। देखो अब डायग्राम पे नहीं जाना है, आपके भैया के डायग्राम थोड़े से स्पेशल होते हैं ना, स्पेशल मतलब बस फील लेनी है ना, फील लेनी है कि हाँ देखो अब ये हम हमारी ब्यूरेट तो ऐसे ही बनेगी टेढ़ी मेढ़ी, हम हमारी ब्यूरेट ऐसे ही टेढ़ी मेढ़ी ही बनाते हैं, है ना। चलो, और यहाँ पे क्या ले रखा है आपने, कोई सॉल्यूशन ले रखा है, ठीक है। सपोज करो ये नोन सॉल्यूशन है, मतलब ये नोन सॉल्यूशन है, नोन सॉल्यूशन मतलब इसकी आपको कॉन्सेंट्रेशन नॉर्मेलिटी पता है और वॉल्यूम भी पता है, नॉर्मेलिटी भी पता है, वॉल्यूम भी पता है, करेक्ट करेक्ट। चलो ठीक है, ठीक है। और ये है आपका, ये है आपका अननोन सॉल्यूशन, ये है आपका अननोन सॉल्यूशन, अननोन सॉल्यूशन। इसकी देखो आपको वॉल्यूम तो पता है, क्योंकि यार आपने ब्यूरेट में कितनी वॉल्यूम लेते हैं ये तो हमें पता होती है ना, ब्यूरेट में कितने वॉल्यूम हम लोग लेते हैं ये तो हमें पता होती है, लेकिन इसकी कॉन्सेंट्रेशन क्या है ये हमें नहीं पता है, क्योंकि अननोन है, क्योंकि ऑब्वियसली अननोन है। अब क्या हो रहा है यहां पे, ये टिप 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 बरस रहा है ऐसे, ये टिप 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 बरस रहा है ऐसे। तो नोन और अननोन सॉल्यूशन रिएक्ट करने वाले हैं, नोन और अननोन सॉल्यूशन रिएक्ट करने वाले हैं, करेक्ट। तो आपका ये आया अननोन सॉल्यूशन, ठीक है, और ये आया आपका नोन सॉल्यूशन। दोनों के दोनों क्या करने वाले हैं, रिएक्ट करने वाले हैं। तो अगर यार ये दोनों रिएक्ट करेंगे तो क्या एक चीज मैं लिख सकता हूं, क्या एक चीज मैं लिख सकता हूं, according to law of chemical equivalence, जो अभी अभी हम पढ़ते हुए आए हैं, ये मैं लिख सकता हूं कि gram equivalent of unknown is equal to gram equivalent of known. जरा शेरो चैट सेक्शन में बताओ फटाफट, क्या ये चीज मैं लिख सकता हूं, क्या ये चीज मैं लिख सकता हूं? ऑब्वियसली यार रिएक्ट कर रहे हैं नोन और अननोन, तो उन दोनों के, उन दोनों के ग्राम इक्विवेलेंट तो बराबर होने ही हैं, है ना, दोनों के बराबर होने ही है, करेक्ट है। अच्छा, ग्राम इक्विवेलेंट कैसे निकाल सकते हो? नॉर्मेलिटी और वॉल्यूम को मल्टीप्लाई करके, नॉर्मेलिटी और वॉल्यूम को मल्टीप्लाई करके। तो ऑब्वियसली देखो अननोन सॉल्यूशन है तो उसका है ये क्या आ जाएगा, N one V one equals to N two V two, correct है क्या? जरा बताना, बताइएगा। सही है, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। तो टाइट्रेशन में, टाइट्रेशन में आपकी दो चीजें चलती हैं, टाइट्रेशन में आपकी दो चीजें चलती है, क्या क्या? बेसिकली ग्राम इक्विवेलेंट हम बराबर करने वाले हैं। देखो N one V one equals to N two V two, एक तो ये चलेगा, एक फॉर्मूला ये चलेगा। दूसरा फॉर्मूला क्या हो सकता है इक्विवेलेंट का, ग्राम इक्विवेलेंट निकालने का दूसरा फॉर्मूला क्या हो सकता है, मोल्स इनटू एन फैक्टर भी हो सकता है ना, मोल्स इनटू एन फैक्टर भी तो हो सकता है, है ना। तो दूसरा फॉर्मूला क्या चलता है, N one into N F one equals to N two into N F two. N one N two क्या है, मोल्स हैं, और N F one N F two क्या है, एन फैक्टर्स हैं। क्लियर है? क्लियर है? थम्स अप दो चैट सेक्शन में, थम्स अप दो चैट सेक्शन में। <clears throat> बस ऑलमोस्ट एंड पे आ चुके हैं, ऑलमोस्ट एंड पे आ चुके हैं। धीरज, आयुष ऑलमोस्ट एंड पे आ चुके हैं, ठीक है। <clears throat> ठीक है, ठीक है। तो ये दो फॉर्मूले चलने वाले हैं आपके टाइट्रेशन में, टाइट्रेशन में। अब देखो यार, हमको पहले टाइट्रेशन पढ़नी है के एम एन ओ फोर की। अब आपकी कुछ स्पेसिफिक टाइट्रेशंस हैं जो इंपॉर्टेंट हैं, वो हम लोग पढ़ लेते हैं। क्या है? के एम एन ओ फोर की टाइट्रेशन है। क्या है? के एम एन ओ फोर की टाइट्रेशन है, है ना, के एम एन ओ फोर की टाइट्रेशन है। देखो इसे, देखो, देखो, जैसे देखो आपने सपोज करो के एम एन ओ फोर, पहली बात तो यार होता क्या है, के एम एन ओ फोर क्या होता है, it is an oxidising agent. ये एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है ये, ठीक है। तो देखो क्या होता है, के एम एन ओ फोर मान लो सपोज करो, सपोज करो ए के साथ रिएक्ट करता है, ए कुछ भी आपका सब्सटेंस है, कोई सा भी सब्सटेंस है, सपोज करो ये एसिडिक मीडियम में रिएक्ट करता है, एसिडिक मीडियम में रिएक्ट करता है, तो मैंगनीज एसिडिक मीडियम में प्लस सेवन से कहां जाता है, चैट सेक्शन में बताना। एसिडिक मीडियम में के एम एन ओ फोर में जो मैंगनीज प्लस सेवन में है वो कहां जाता है, कहां जाता है, प्लस टू में जाता है। तो मैंगनीज का प्लस सेवन से प्लस टू क्या हो रहा है, रिडक्शन हो रहा है, रिडक्शन हो रहा है। तो ऑब्वियसली इस ए का क्या हो रहा होगा, ए का हो रहा होगा ऑक्सीडेशन। तो यहां पे मैं लिख देता हूं ऑक्सीडाइज्ड फॉर्म ऑफ ए, है ना। अब ये बिल्कुल बैंड बाजा बिल्कुल बिल्कुल घर के सामने आ चुका है, है ना, इसलिए हंस रहा हूं मैं, है ना, बिल्कुल सामने आ चुके हैं ये, मेरे घर के सामने नाच रहे हैं भाई, हाँ चिढ़ा रहे हैं कि तुम पढ़ाओ और हम नाचेंगे, है ना। ये मैंने क्या लिख दिया, ऑक्सीडाइज्ड फॉर्म ऑफ ए लिख दिया है, ऑक्सीडाइज्ड फॉर्म ऑफ ए लिख दिया है, ठीक है, ठीक है, चलो, है ना, ठीक है। अच्छा, अगर आपका इसी में, इसी में न्यूट्रल मीडियम होता, न्यूट्रल मीडियम होता तो आपका प्लस सेवन से कहां जाता, प्लस फोर जाता, है ना। और अगर आपका, अगर आपका बेसिक मीडियम होता, बेसिक मीडियम होता तो ये प्लस सेवन से कहां जाता, प्लस सिक्स जाता, करेक्ट। और ए की हालत क्या होती, ए का तो ऑक्सीडाइज्ड फॉर्म ही बनता, ऑक्सीडाइज्ड फॉर्म ऑफ ए ही बनता है, है ना। अभी देखेंगे, क्वेश्चंस देखेंगे हम इस पे। ए का क्या हो गया, ऑक्सीडेशन हो गया, तो मैंने क्या लिख दिया, ऑक्सीडाइज्ड फॉर्म ऑफ ए लिख दिया, ऑक्सीडाइज्ड फॉर्म ऑफ ए लिख दिया। सही है, ये चीज क्लियर है, ये चीज क्लियर है। अब जो आपका के एम एन ओ फोर होता है ना, यहाँ पे एक पॉइंट और देख लो, अभी क्वेश्चन कराता हूं इस पे, अभी इस पे क्वेश्चन करवाता हूं। जो के एम एन ओ फोर होता है ना, इज सेल्फ इंडिकेटर। इंडिकेटर्स क्यों डालते हो आप टाइट्रेशन में, इंडिकेटर्स क्यों डालते हो आप टाइट्रेशन में, ताकि आप एक कलर चेंज ऑब्जर्व कर सको, ताकि आप एक कलर चेंज ऑब्जर्व कर सको, इसलिए आप डालते हो इंडिकेटर्स। लेकिन के एम एन ओ फोर के टाइट्रेशन में इंडिकेटर्स डालने की जरूरत नहीं है, it is a self indicator. क्यों? It is a self indicator. आपका M N O four minus है, ये कौन से कलर का होता है, पिंक कलर का होता है। और जैसे ही टाइट्रेशन खत्म हो जाएगी एम एन प्लस टू का बनेगा, तो ये कलरलेस बन जाएगा। तो देखो पिंक से कलरलेस जाएगा तो आपको पता चल जाएगा ना यार, आप लोग अपनी आंखों से देख पाओगे कि हाँ यार टाइट्रेशन अब रोक लेते हैं, टाइट्रेशन अब हम रोक लेते हैं। क्लियर? क्लियर है? हाँ बिल्कुल, एंड पॉइंट पता चल जाता है, बिल्कुल एंड पॉइंट पता चल जाता है, सही है। अच्छा अब आ जाओ यार K two C R two O seven की टाइट्रेशन में, है ना, K two C R two O seven की टाइट्रेशन में फिर इसके क्वेश्चन कराता हूं मैं आपको, है ना, फिर हम लोग PYQ भी करेंगे, टेंशन नहीं। ये भी क्या है, एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, ये भी क्या है, एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, लेकिन ये सिर्फ और सिर्फ एसिडिक मीडियम में काम करता है। जैसे के एम एन ओ फोर तो तीनों मीडियम में काम करता है, लेकिन ये सिर्फ और सिर्फ एसिडिक मीडियम में ही काम करता है, एसिडिक मीडियम में ही काम करता है। किसमें जाता है, क्रोमियम प्लस थ्री में जाता है। अच्छा ऐसा करो, ऐसा करो, इनके जरा यार मेरे को एन फैक्टर बताना, ये जो मैंने एसिडिक मीडियम लिखा है, न्यूट्रल लिखा है और बेसिक लिखा है, इनके जरा फटाफट चैट सेक्शन में, आ, एन फैक्टर बताइएगा, एन फैक्टर बताइएगा।
सिद्धाराज जी ये दिख दे रखा है ना यार मार्क्सअप लर्निंग आपका टेलीग्राम चैनल, वो ज्वाइन करो यार, वहां पे मिलेंगे Notes आपको। जरा इसके फटाफट से एन फैक्टर बताना, एन फैक्टर बताना। देखो यार प्लस सेवन से प्लस टू है ना, तो चेंज कितने का है, पांच का, नंबर ऑफ एटम्स एक है तो एन फैक्टर पांच। इसका एन फैक्टर चेंज कितने का है, प्लस सेवन से प्लस फोर, तीन का इंटू वन। और इसका एन फैक्टर कितना है, चेंज कितने का है, plus seven to plus six, एक का, नंबर ऑफ एटम्स कितने हैं, वन। एन फैक्टर याद करने हैं आपको, ये एन फैक्टर आपको याद ही होने चाहिए। ऐसे ही एन फैक्टर इसका, इसका देखो प्लस सिक्स से जा रहा है प्लस थ्री, चेंज कितने का, तीन का, नंबर ऑफ क्रोमियम एटम्स कितने हैं, दो, तो इंटू टू, एन फैक्टर कितना, सिक्स, एन फैक्टर कितना, सिक्स। क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है। अब यहां पे इंडिकेटर्स आप कौन-कौन से यूज कर सकते हो। के एम एन ओ फोर तो सेल्फ इंडिकेटर था, वहां पे कोई भी जरूरत नहीं थी, लेकिन यहां पे आप कौन-कौन से इंडिकेटर्स यूज कर सकते हो। यहां पे आप कर सकते हो डाइफिनाइल अमीन, क्या यूज कर सकते हो, डाइफिनाइल अमीन यूज कर सकते हो, as well as potassium, potassium ferri cyanide भी कर सकते हो, पोटेशियम फेरी साइनाइड भी कर सकते हो, K three F E C N six, इसे भी आप कर सकते हो, इसे भी आप कर सकते हो। ये इंडिकेटर्स है। के एम एन ओ फोर में तो जरूरत नहीं पड़ी थी, लेकिन यहां पे जरूरत पड़ सकती है, यहां पे जरूरत पड़ सकती है। ठीक है, क्लियर है। क्वेश्चंस करें इस पे। अब टाइट्रेशन के कुछ आपको क्वेश्चन करवा देता हूं, टाइट्रेशन के आपको कुछ क्वेश्चन करवा देता हूं। ऑलराइट, चलो टाइट्रेशन के आपको कुछ क्वेश्चन करवा देता हूं। चलो ये वाला करो क्वेश्चन, ये वाला करो क्वेश्चन, ये वाला करो क्वेश्चन। चलो <clears throat> करिए, बिल्कुल जेकेडी धमाका जी कोशिश करता है ना, करिए क्वेश्चंस करो इसके। How many moles of KMnO4 are required for oxidation of 1 mole of FeSO4 in acidic? पहला पार्ट, बेसिक मीडियम, सेकंड पार्ट। चलो करिए। <clears throat> सात बजे हमारा प्रैक्टिस सेशन चलेगा। PYQ तो मैं अभी ही करवा दूंगा आपको, अभी ही करवा दूंगा।
ठीक है, देखो क्या हो रहा है, क्या हो रहा है। पहला देखो, पहला देखो, एसिडिक मीडियम हम ऑब्जर्व करते हैं। एसिडिक मीडियम यार मेरे साथ देख लोगे तो बेसिक मीडियम तो आप खुद ही फटाफट से बता दोगे, खुद ही फटाफट से बता दोगे। देखो क्या हो रहा है, देखो क्या हो रहा है, आपका के एम एन ओ फोर है, ये रिएक्ट कर रहा है F E S O four से। देखो क्या बनेगा, ये क्या बनेगा एसिडिक मीडियम में, मैंगनीज प्लस सेवन से कहां जाएगा एसिडिक मीडियम में, प्लस टू में जाएगा, इतना तो हमें पता है। प्लस सेवन से प्लस टू जाता है, इतना तो हमने चीख चीख के बोल दिया है, चीख चीख के बोल दिया है, करेक्ट। अच्छा, अब यहां पे आयरन किसमें है, प्लस टू में है, आयरन किसमें जाता है, प्लस थ्री में जाता है, आयरन किसमें जाता है, प्लस थ्री में जाता है, ऑक्सीडाइज होएगा। के एम एन ओ फोर क्या करेगा, ऑक्सीडाइज करेगा। अब आप क्या करोगे, अब आप क्या करोगे, gram equivalent of K M N O four, titration में ग्राम इक्विवेलेंट बराबर करते हैं हम, सिखाया था मैंने अभी अभी, और gram equivalent of F E S O four, मतलब, मतलब एन वन इसके मोल्स इंटू इसका एन फैक्टर इक्वल्स टू इसके मोल्स इंटू इसका एन फैक्टर, करेक्ट। अब देखो के एम एन ओ फोर के मोल्स तो पूछे हैं, एक्स मान लो, के एम एन ओ फोर का एन फैक्टर एसिडिक मीडियम में कितना, पांच होता है, एसिडिक मीडियम में कितना होता है, पांच होता है, correct. Equals to, equals to number of moles F E S O four के एक दे रखे हैं, into N factor, N factor देख लो ना यार, प्लस टू से जा रहे हो प्लस थ्री, कितने का चेंज है, कितने का चेंज है, एक का, और नंबर ऑफ एफ ई एटम्स भी कितने हैं, वन, तो one into one, N factor कितना है, वन, वन लिख दो, तो यहाँ पे नंबर ऑफ मोल्स कितने आ रहे हैं, वन बाय फाइव आ रहे हैं, नंबर ऑफ मोल्स कितने आ रहे हैं, वन बाय फाइव आ रहे हैं, नंबर वन बाय फाइव आ रहे हैं, करेक्ट, वन बाय फाइव आ रहे हैं। अब जरा बेसिक मीडियम में बता दो यार मुझे, अब जरा बेसिक मीडियम में बता दो, बेसिक मीडियम में बता दो, बेसिक मीडियम में बता दो। देखो, देखो रिएक्शन तो वो ही रहेगी, जैसे आपका, जैसे के एम एन ओ फोर है, इसको आपने F E S O four लिया, ठीक है, बेसिक मीडियम में वो किसमें जाता है, प्लस सेवन से मैंगनीज प्लस फोर में जाता है, और आयरन प्लस टू से कहां जाएगा, प्लस थ्री ही जाएगा, प्लस टू से प्लस थ्री ही जाता है आयरन, आयरन, ठीक है, ठीक है। अब कुछ नहीं, अब क्या करो, अब क्या करो, दोनों के ग्राम इक्विवेलेंट बराबर कर दो, मतलब N one into N F one equals to N two into N F two. जरा बताना यार फटाफट से इसका आंसर क्या आ रहा है। <clears throat> निकिता, रिएक्शन आपको जैसे जैसे आप प्रैक्टिस करोगे ना, आपकी रिएक्शन क्लियर होती जाएगी, आपको रिएक्शन आती जाएगी। फटाफट से बताना।
<clears throat> अच्छा ये सॉरी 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 ये प्लस सिक्स जाएगा। अरे यार ऐसा करो इसको यार बेसिक नहीं, इसको न्यूट्रल ले लो, चलो इसको न्यूट्रल ले लो, है ना, हाँ बिल्कुल बिल्कुल, इसको न्यूट्रल ले लो, इसको न्यूट्रल ले लो, न्यूट्रल ले लो इसको, है ना, इसको न्यूट्रल ले लो, ठीक है, हाँ हाँ इसको न्यूट्रल ले लो यार। अरे थोड़ा सा बह गए है ना, थोड़ा सा पढ़ाते पढ़ाते इधर उधर चले जाते हैं कभी कभी हम, हैं, है ना। अरे न्यूट्रल ले लो ना यार, इतना, अरे अरे क्या भाई, ठीक है यार, हैं, थोड़ा सा बह नहीं सकते क्या आपके भैया, थोड़ा सा बह नहीं सकते क्या इधर उधर, बह सकते हैं ना, इतना अलाउड है ना, ठीक है ना। इसको न्यूट्रल ले लो यार, इसको न्यूट्रल ले लो, ठीक है ठीक है, चलो अब कुछ नहीं, देखो इसके मोल्स तो आपसे पूछे हैं, एक्स मान लो, एन फैक्टर कितना हो जाता है न्यूट्रल मीडियम में, तीन हो जाएगा, एन फैक्टर कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा, इक्वल्स टू FeSO4 के मोल्स एक दे रखे हैं, एन फैक्टर इसका प्लस टू से जा रहे हो प्लस थ्री, एक का चेंज, नंबर ऑफ एटम भी वन, तो ये वन, तो एक्स कितना आ गया, वन बाय थ्री आ गया, सही है, सही है, है ना। हाँ थोड़ा सा बह गए थे, कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं, थोड़ा थोड़ा फ्लो में चले जाते हैं यार, है ना, पढ़ाते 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 भैया कहीं और डायरेक्शन में निकल लिए हैं। <laughs> ठीक है, जबरदस्त तरीके से पढ़ लिया है, हैं। अब देखो यार, अब देखो आपका जो Redox Reaction होता है ना, Redox Reaction में आपका आ, एक गैल्वेनिक सेल भी मिलेगा आपको, है ना, एक गैल्वेनिक सेल भी मिलेगा, गैल्वेनिक सेल भी मिलेगा। ये गैल्वेनिक सेल मैं आपको इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में कवर करवाऊंगा, ठीक है, क्योंकि वहां पे भी आता है तो एक ही चीज को दो दो बार क्यों पढ़ना है, तो मैं आपको इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में कवर करवा दूंगा गैल्वेनिक सेल को, है ना। गैल्वेनिक सेल को मैं आपको कहाँ पढ़ा दूंगा, आपको इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में पढ़ा दूंगा। चल जाएगा ना, थम्स अप दे दो एक बार चैट सेक्शन में, ठीक है, <clears throat> है ना। मैं आपको ये इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में पढ़ा दूंगा क्योंकि यार वहां पे भी आता है सेम चीज को यार हम दो दो बार क्यों पढ़े, एक ही बार हम लोग इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में पढ़ लेंगे, ठीक है। अच्छा, जो आपकी बैलेंसिंग है यार इक्वेशन की, बैलेंसिंग ऑफ इक्वेशन है जो, उसका मैं एक शॉर्ट 10 से 15 मिनट का वीडियो बना दूंगा, 10 से 15 मिनट का शॉर्ट वीडियो बना दूंगा, उसमें मैं वो कवर कर दूंगा। वैसे मैं, वैसे यार बैलेंसिंग इतनी ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होती है, वैसे बैलेंसिंग बहुत इतनी ज़्यादा कोई यार खास इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन फिर भी अगर आप लोग बोलोगे तो मैं आपको आ, बैलेंसिंग पाँच मतलब 10 से 15 मिनट का वीडियो आपको शॉर्ट सा वीडियो बना के चैनल पे मैं 2-3 दिन में ही रिलीज कर दूंगा, ठीक है। वो मुझे आप लोग बता दीजिएगा, है ना, चल जाएगा। ऑलराइट, अब यार हम लोग कुछ PYQ कर लेते हैं, अब हम लोग कुछ PYQ कर लेते हैं ताकि बढ़िया आपका, बढ़िया आपका वो हो जाए। देखो आ जाओ, है ना। वैसे तो मैं गैल्वेनिक सेल की पीपीटी बना के लेके आया था, लेकिन हम लोग उसे बाद में ही करेंगे, वो ही ज्यादा बढ़िया रहेगा। एक ही जगह करेंगे ना यार, दो दो बार क्यों करेंगे, दो दो बार क्यों करेंगे, ठीक है। अब आ चुका है भैया PYQ टाइम। कॉपी पेन उठाओ यार, कॉपी पेन उठाओ, बहुत देर से क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर रहे हो, हैं। कॉपी पेन उठाओ, सारे के सारे आपको करने हैं, सारे के सारे आपको करने हैं, ठीक है, सारे के सारे आपको करने हैं। तैयार, हथियार लेके तैयार हैं क्या हम? कॉपी पेन लेके तैयार हैं, हैं? ठीक है, ठीक है, चलो PYQ टाइम भैया, PYQ टाइम। चलो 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 चलो, ये रहा पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने। डडन, चलो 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 चलो, चलिए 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 चलिए, करिए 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 करिए, <clears throat> करो। थोड़े से ही है ना, ज्यादा कुछ यार है नहीं PYQ में, फटाफट से क्लियर हो जाएंगे, फटाफट से क्लियर हो जाएंगे। आ जाओ आ जाओ। देखो यहां पे बोल रहा है कि role of hydrogen peroxide in the above reaction respectively is. देखो यार यहां पे हाइड्रोजन परऑक्साइड में ऑक्सीजन की ऑक्सीडेशन स्टेट क्या होती है, माइनस वन होती है, माइनस वन होती है। ये जा रहा है इस वाले ऑक्सीजन में, तो माइनस वन से कहां जा रहा है, ये जीरो जा रहा है, बिल्कुल। यहां पे भी यार ये क्या है, माइनस वन में है, और यहां पे भी ये माइनस वन से कहां जा रहा है, जीरो जा रहा है। तो दोनों ही केस में माइनस वन से जीरो जा रहा है, तो खुद का क्या हो रहा है, खुद का क्या हो रहा है, माइनस वन से अगर जीरो जाते हो तो खुद का क्या होता है, ऑक्सीडेशन होता है। तो अगर खुद का ऑक्सीडेशन हो रहा है तो कैसे बिहेव करोगे, as reducing agent, as reducing agent. तो दोनों में ही आप रिड्यूसिंग एजेंट की तरह बिहेव कर रहे हो, क्योंकि दोनों में ही आपका ऑक्सीडेशन हो रहा है। तो कैसे बिहेव करोगे, एज रिड्यूसिंग एजेंट आप बिहेव करोगे। क्लियर है? 2014 का ये क्वेश्चन हो गया, 2014 का ये क्वेश्चन हो गया। नेक्स्ट करो, ये वाला करो, बहुत आसान है, फटाफट फटाफट से कर दो। 2016 में आया है, करो। Hot concentrated H2SO4 is a moderately strong oxidizing agent. Which of the following reaction does not show oxidizing behavior? कौन सा ऑक्सीडाइजिंग बिहेवियर नहीं है? नहीं वो <clears throat> नहीं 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 वो अदिति वो दूसरे का है, वो दूसरे का है। आपका जो H2O2 है वो O2 में जा रहा है। ये करो फटाफट से, ये करो। कौन सा यार ऑक्सीडाइजिंग बिहेवियर नहीं दिखा रहा है, किसमें ऑक्सीडेशन नहीं हो रहा है ये बोल रहा है। बहुत आसान है यार, देखो यहाँ पे कॉपर जीरो में, यहाँ पे कॉपर प्लस टू में, तो ऑक्सीडेशन हो रहा है ना, तो कौन कर रहा है, H two S O four ही तो कर रहा है, तो ये तो आंसर नहीं होगा। यहाँ पे सल्फर है जीरो में, यहाँ पे सल्फर प्लस फोर में, तो ये भी नहीं होगा, ऑक्सीडेशन हो रहा है यहाँ पे भी। यहाँ पे कार्बन है जीरो में, यहाँ पे प्लस फोर में, यहाँ पे भी नहीं होगा, है ना। लेकिन यहाँ पे देखो कैल्शियम प्लस टू में, यहाँ पे भी प्लस टू में, यहाँ पे फ्लोरीन माइनस वन में, यहाँ पे भी माइनस वन में, यहाँ पे हाइड्रोजन प्लस वन में, यहाँ पे भी प्लस वन में, सल्फर प्लस सिक्स में, यहाँ पे भी प्लस सिक्स में, ऑक्सीजन माइनस टू में, यहाँ पे भी माइनस टू में। तो बेसिकली जो डी वाला रिएक्शन है उसमें किसी का भी ऑक्सीडेशन नंबर चेंज ही नहीं हो रहा है, तो it is not an oxi, it is not a redox reaction. तो आपका आंसर क्या रहेगा? डी रहेगा। आपका आंसर क्या रहेगा? डी रहेगा। निशांत शेखर जी ले लिया आपका नाम भी, बस खुश रहो यार। और बताओ, ठीक है, ठीक है, आपका डी बन चुका है, ठीक है, आपका ये रेडॉक्स रिएक्शन ही नहीं है, रेडॉक्स रिएक्शन ही नहीं है। ये करो अब यार, ये जबरदस्त क्वेश्चन था, ये जबरदस्त क्वेश्चन था, है ना। अच्छा यार ये चलो, ये अभी नहीं हो पाएगा क्योंकि इसमें, चलो ये इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री की बात करेंगे, ये इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री की बात करेंगे क्योंकि इसमें यार आपका, आ, E M F, E M F का फंडा रहेगा, E M F, E M F का फंडा रहेगा, ठीक है। चलो ये बताओ, ये बताओ, the correct order of nitrogen compounds in its decreasing order of oxidation state. सब में यार फटाफट ऑक्सीडेशन स्टेट निकाल दो। एच एन ओ थ्री में नाइट्रोजन की कितनी रहेगी? प्लस फाइव, फटाफट से निकाल दो। एन ओ में प्लस टू, एन टू में जीरो और N H four C L में इसमें रहेगी आपकी माइनस थ्री, इसमें रहेगी बिल्कुल माइनस थ्री। तो कुछ नहीं यार, आपको डिक्रीजिंग नेचर में बताना था, तो सबसे ज्यादा एच एन ओ थ्री में है, फिर एन ओ में, फिर एन टू में, फिर N H four C L में। सही है, सही है। रोहित काफी मार्क्स आ जाएँगे यार, सीरीज फॉलो तो करो, काफी मार्क्स आ जाएँगे। मैं यार अपना टारगेट बता चुका हूं, मेरे को इसी सीरीज से है ना, मेरे को सिग्मा स्टार 1.0, 2.0 से भी बहुत उम्मीद है कि यार वहां से भी तगड़े मार्क्स आएँगे और इस सीरीज से भी आपके अच्छे मार्क्स आएँगे, बिल्कुल अच्छे मार्क्स आएँगे, ठीक है। तो आपका आंसर क्या हो गया इसका? फर्स्ट ऑप्शन हो गया, करेक्ट, करेक्ट। 7 बजे मिलेंगे हम लोग, है ना, 7 बजे हम लोग, 7 बजे हम लोग कहाँ मिलेंगे? प्रैक्टिस सेशन में, ठीक है, प्रैक्टिस सेशन में मिलेंगे। चलो ये देखो, ये देखो आ गया, ट्राइब्रोमो ऑक्टा ऑक्साइड बताया था ना, बी आर थ्री ओ एट, इसका स्ट्रक्चर आ गया 2019 में। तो क्या आंसर है, क्या आंसर है बताओ, क्या आंसर है बताओ, क्या आंसर है बताओ। ये आंसर है ना, ये आंसर है, ये आंसर है, देखो सही है, बताइए, बताइए। ये होता है ना, अगर फटाफट से अगर आपको आती है ना चीजें तो बस ऐसे टिक करके आगे बढ़ जाओगे, टिक करके आगे बढ़ जाओगे, इतना आसान है, इतना आसान है, ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल। <clears throat> चलो ये बताओ, अब देखो कैसे सवाल है, 19 14 में <clears throat> सी आर ओ फाइव है ना, बटरफ्लाई स्ट्रक्चर होता है, बताया है आपको, बटरफ्लाई स्ट्रक्चर। कितना ऑक्सीडेशन स्टेट आता था? प्लस सिक्स आता था। कितना आता था? प्लस सिक्स आता था। इसका स्ट्रक्चर देख लेना, इसका स्ट्रक्चर देख लेना। क्लियर? सेशन पसंद आ रहा है तो यार लाइक कर दो यार, फटाफट फटाफट लाइक कर दो। चलो यस, चलो और देखो अब ये बताओ, which one of the following reactions are not disproportionation reaction? कौन सी डिस्प्रपोर्शनेशन रिएक्शन नहीं है, यानी which of the following are disproportionation. अच्छा कौन सी है, सॉरी सॉरी सॉरी, डिस्प्रपोर्शनेशन कौन सी है आपको ये बताना है, कौन सी है ये बताना है। बताओ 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 जल्दी बताओ, <clears throat> बताइए। देखो कॉपर प्लस वन में था, प्लस वन से प्लस टू भी गया और जीरो भी गया, तो ऑक्सीडेशन भी हुआ रिडक्शन भी हुआ, तो ये तो डिस्प्रपोर्शनेशन है, बिल्कुल है। ठीक है, M N O four two minus, यहां पे आपका मैंगनीज प्लस सिक्स में है, है ना, प्लस सिक्स में, यहां पे ये गया इधर से प्लस सेवन में और यहां पे ये गया प्लस फोर में, तो प्लस सिक्स से प्लस सेवन गया, ऑक्सीडेशन हुआ, प्लस सिक्स से प्लस फोर गया, रिडक्शन हुआ, तो ऑक्सीडेशन भी हो रहा है रिडक्शन भी हो रहा है, तो ये भी डिस्प्रपोर्शनेशन है, बिल्कुल है। के एम एन ओ फोर में यहां पे ये प्लस सेवन में है, यहां पे ये प्लस, प्लस सिक्स में है और यहां पे ये प्लस फोर में, तो प्लस सेवन से प्लस सिक्स गया रिडक्शन, प्लस सेवन से प्लस फोर गया रिडक्शन, तो केवल और केवल रिडक्शन हो रहा है इसमें, केवल और केवल रिडक्शन हो रहा है, है ना, केवल और केवल रिडक्शन हो रहा है, ऑक्सीडेशन हो ही नहीं रहा है। ये तो रिडॉक्स रिएक्शन, सॉरी ये तो आपकी डिस्प्रपोर्शनेशन रिएक्शन नहीं हुई। जब सेम एलिमेंट का ऑक्सीडेशन भी हो सेम का रिडक्शन हो तो होती है डिस्प्रपोर्शनेशन, तो होती है डिस्प्रपोर्शनेशन। तो ये नहीं है आंसर, ये नहीं है आंसर। अच्छा इसमें देखो, इसमें, इसमें देखो ये क्या है आपका प्लस, ये क्या है आपका प्लस सेवन में है, ये आपका प्लस टू में है, है ना, और ये कहां जा रहा है प्लस फोर में जा रहा है, ये कहां जा रहा है आपका प्लस फोर में जा रहा है। तो ये भी देखो यार ये उल्टी दे रखी है, मतलब अगर ऐसे रिएक्शन को पलट देते ना, जैसे यहां पे क्या बोल रहा है प्लस सेवन से प्लस फोर या फिर प्लस टू से प्लस फोर, है ना, यहां पे देखो अलग अलग रिएजेंट्स का, इसका हो रहा है रिडक्शन और इसका हो रहा है ऑक्सीडेशन। डिस्प्रपोर्शनेशन रिएक्शन क्या होती है ध्यान है ना, जब सेम एलिमेंट का ऑक्सीडेशन और सेम एलिमेंट का रिडक्शन हो, यहां पे ऑक्सीडेशन किसी और का हो रहा है, रिडक्शन का किसी और का हो रहा है, तो ये भी डिस्प्रपोर्शनेशन नहीं है, ये भी डिस्प्रपोर्शनेशन नहीं है। तो आंसर इज बी ऑप्शन। क्लियर हो गया है, सेम एलिमेंट का होना चाहिए ऑक्सीडेशन और रिडक्शन, यहां तो अलग अलग का हो रहा है, यहां तो अलग अलग का हो रहा है। क्लियर है, क्लियर है, चलो ठीक है, थम्स अप देते हुए चलना चैट सेक्शन में, है ना, थम्स अप देते हुए चलना आप। चलो ये बता दो, NEET 2020 में ताजा ताजा है ना, गर्मा गर्म गर्मा गर्म सवाल, एकदम ताजा ताजा गर्मा गर्म सवाल आया है भैया।
ताजा ताजा गर्मा गर्म सवाल आया है। हम्म देखो सी एच फोर में बहुत आसान है यार ये तो, है ना, एकदम एकदम हलवा सवाल है यार, इसको हलवा लिखो यार पहले, है ना, उसके बाद सॉल्व करेंगे, हलवा है, है ना। सी एच फोर में इधर माइनस फोर में हो और सी सी एल फोर में इधर प्लस फोर में हो, तो minus four to plus four गए हो, माइनस फोर टू प्लस फोर गए हो। आंसर क्या है? सी ऑप्शन, सी ऑप्शन। क्या है यार, हैं ऐसे हलवे सवाल हैं, इतना पूरा का पूरा पढ़ने के बाद, इतने तगड़ी तरीके से सारी चीज़ें करने के बाद ऐसे हलवे सवाल आएंगे NEET में तो फोड़ोगे नहीं तो और क्या करोगे, उड़ा के आ जाओगे भैया पेपर को, तुम उड़ा के आ जाओगे। ठीक है, ऑल राइट। तो अब हम लोग जो आपका गैल्वेनिक सेल था वो मैं आपको इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में अच्छे से पढ़ा दूंगा। अब आपको, आपको क्या करना है, है ना, आपको एक अब मेरा काम करना है, है ना, अगर अब तक लाइक नहीं करा हो तो यार लाइक कर देना, ठीक है, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना। Notes आप लोगों को मार्क्स अप लर्निंग ऐप के टेलीग्राम चैनल पे मिलेंगे, अभी मैं थोड़ी देर में डाल दूंगा, ठीक है। और इंस्टाग्राम पे हो तो सर्च करो भैया नितेश भैया को, है ना, सर्च करो और यहां पे मेरे को जाके फॉलो कर लो, सही है, यहां पे जाके फॉलो कर लो। और आपको कमेंट करना है इस वीडियो के बाद कि ये सेशन कैसा लगा, है ना, कमेंट जरूर करना इस सेशन के बाद कि ये आपको कैसा लगा सेशन, ठीक है, कमेंट करके मुझे जरूर बताइएगा। हलवा बना दिया चैप्टर, है ना, खत्म कर दिया चैप्टर को। और सात बजे आ जाना प्रैक्टिस सेशन के लिए, सात बजे आ जाना प्रैक्टिस सेशन के लिए, ठीक है, क्लियर है। चले अब हम मालिक, अब इजाजत है हमें जाने की, इजाजत है हमें जाने की, बताइए, निकले अब हम। सात बजे मिलेंगे चैट सेक्शन, सात बजे मिलेंगे प्रैक्टिस सेशन में। कमेंट करके मेरे को जरूर बताना है यार आप लोगों को, है ना, कमेंट करके जरूर बताना है, एक एक बच्चे का कमेंट चेक करूंगा मैं पर्सनली, ठीक है। <laughs> चलो, so take care everyone, have a great great day. जोर और शोर से पढ़ते रहो, पूरी टीम आपके साथ खड़ी है, हम लोग फोड़ के रहेंगे, है ना, छोड़ना नहीं है एकदम एग्जाम को, फोड़ के रहेंगे, पूरी टीम आपके साथ खड़ी है, तगड़े तरीके से पढ़ते रहो और जबरदस्त तरीके से हम लोग हमारी सारी चीजें कवर करेंगे। Alright, take care everyone, have a great great day. मिलेंगे हम लोग हमारे, आ, प्रैक्टिस सेशन में सात बजे, ठीक है। चलो guys, bye bye, bye bye everyone, bye bye.